Stop that. Stop that.
Hello guys, welcome back to Utkarsh Srivastava. आज हम कवर करने वाले हैं क्लास 10 Geography वो कंप्लीट इस छोटी सी वीडियो के अंदर। तो वीडियो को पूरा देखना, ये वीडियो आपके 20 मार्क्स को पक्का कर देगी। स्टार्टिंग करते हैं पहले चैप्टर के साथ, that is resource and development. Resource क्या होता है? कोई भी ऐसी चीज जो तुम्हारे काम आती है वो एक रिसोर्स है। पेन, कॉपी, पेंसिल, मोबाइल, हर चीज आज के टाइम पर एक रिसोर्स है। इवन हम ह्यूमन भी रिसोर्स है। क्यों? क्योंकि हम भी किसी ना किसी तरीके से दुनिया के काम आ रहे हैं। ठीक है, अब रिसोर्सेज के बारे में अच्छे से पढ़ने के लिए हमने क्या कर रखा है, उनको अलग-अलग पार्ट्स में क्लासिफाई कर रखा है on the basis of different different thing. सबसे पहला जो क्लासिफिकेशन होता है ये होता है on the basis of origin, कि वो कहाँ से ओरिजिनेट हुए हैं, जिसमें दो टाइप होते हैं, बायोटिक, अबायोटिक। बायोटिक रिसोर्स वो हैं जिनके अंदर लाइफ होती है, जैसे कि प्लांट्स एंड एनिमल्स, ह्यूमन, और अबायोटिक रिसोर्स वो हैं जिनके अंदर लाइफ नहीं होती है, जैसे कि rocks, metals, minerals. Okay, second जो क्लासिफिकेशन होता है it is based on exhaustibility, कि वो कभी खत्म होंगे या नहीं होंगे। तो उसमें होता है रिन्यूएबल। रिन्यूएबल रिसोर्स वो रिसोर्स है जिनको आप रिन्यू कर सकते हो अगर वो खत्म भी हो जाए, जैसे सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी। और नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स ऐसे रिसोर्स है जिनको तुम रिन्यू नहीं कर सकते हो या जिनको रिन्यू करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, जैसे कि कोल हो गया, पेट्रोलियम हो गया, ये सब हमारे नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स है। थर्ड जो क्लासिफिकेशन बनता है, ये क्लासिफिकेशन बनता है on the basis of ownership, मालिकाना हक पर। इसमें चार टाइप के होते हैं। इंडिविजुअल रिसोर्स, तुम्हारी कार, तुम्हारा घर, ये सब क्या है, इंडिविजुअल रिसोर्स है। वो रिसोर्स जो किसी इंडिविजुअल को बिलोंग करते हैं वो इंडिविजुअल है। दूसरा होता है कम्युनिटी रिसोर्स। कम्युनिटी रिसोर्स ऐसे रिसोर्स होते हैं जो एक पर्टिकुलर कम्युनिटी के लिए अवेलेबल होते हैं, जैसे तुम्हारी कॉलोनी है तो कॉलोनी का पार्क तुम्हारी कॉलोनी के लोगों के लिए अवेलेबल है, तो वो जो पार्क है या पब्लिक पार्किंग है, ऐसी जगह क्या हो गई हमारी कम्युनिटी रिसोर्स हो गई। तीसरा होता है नेशनल रिसोर्स। टेक्निकली देश के अंदर आने वाले जितने भी रिसोर्स हैं और देश की बाउंड्री से 19.2 किलोमीटर के पहले पहले जितने भी रिसोर्स हैं, ये सब रिसोर्स क्या होते हैं, नेशनल रिसोर्स होते हैं। यानी तुम्हारा घर भी एक नेशनल रिसोर्स है। तो तुम्हारा घर क्या होता है, इंडिविजुअल रिसोर्स भी होता है और एक नेशनल रिसोर्स भी होता है। इंटरनेशनल रिसोर्स क्या होते हैं, ये सबसे आसान है समझना। हमारे देश से 200 नॉटिकल माइल्स की दूरी पर जितने भी रिसोर्सेज हैं वो सब इंटरनेशनल रिसोर्स है। यानी सपोज करो कोई समुद्र है हमारे देश से 200 नॉटिकल माइल्स पे, तो वो क्या कहलाएगा, इंटरनेशनल रिसोर्स कहलाएगा। जो आखिरी क्लासिफिकेशन होता है it is based on development, कि वो कितने विकसित है। सबसे पहला होता है इसमें हमारा पोटेंशियल रिसोर्स। हम अब कभी-कभी बच्चे से कहते हैं ना तुम्हारे अंदर पोटेंशियल है लेकिन तुम उसका यूज नहीं कर रहे हो, तो ऐसे ही पोटेंशियल रिसोर्स होते हैं कि इनके अंदर पोटेंशियल तो है कि ह्यूमन को सेटिस्फाई कर सके, ह्यूमन की जरूरतों को सेटिस्फाई कर सके, लेकिन फिर भी हम इनका अभी यूज नहीं कर रहे हैं कुछ भी रीजन की वजह से, जैसे कि गुजरात और राजस्थान की सोलर और विंड एनर्जी। ठीक है, दूसरा होता है डेवलप्ड रिसोर्स। वर्ड ही बता रहा है जो ऑलरेडी डेवलप्ड है, जिनको हम आज के टाइम पे यूटिलाइजेशन में ला रहे हैं, जिनका इस्तेमाल कर रहे हैं और एनर्जी को प्रोड्यूस कर रहे हैं। तो डेवलप्ड रिसोर्स में वो रिसोर्स आ जाते हैं जिनकी हमारे पास प्रॉपर इंफॉर्मेशन है और जिनको हम आज के टाइम पर यूटिलाइजेशन में ला रहे हैं। तीसरा होता है stock resource. Stock resource basically वो रिसोर्स होते हैं जिनके पास पोटेंशियल तो है कि वो हमारी ज़रूरतों को पूरा कर सकते हैं, लेकिन हमारे पास उनके लिए प्रॉपर टेक्नोलॉजी नहीं है। जैसे वेस्ट बंगाल में क्या है, एच टू और ओ टू को तोड़कर इलेक्ट्रिसिटी बनाई जा सकती है, लेकिन हमारे पास प्रॉपर टेक्नोलॉजी नहीं है। तो ऐसे रिसोर्स जो जिनके अंदर पोटेंशियल है कि वो ह्यूमन की नीड्स को सेटिस्फाई कर सके, लेकिन हमारे पास उनके लिए प्रॉपर टेक्नोलॉजी नहीं है, वो होते हैं हमारे स्टॉक रिसोर्स। और चौथा होता है रिजर्व। एक बाइक में रिजर्व होता है जो कब काम आता है, जब गाड़ी का पेट्रोल खत्म हो जाता है। उसी तरीके से जो रिजर्व रिसोर्स होते हैं उनको क्या रखा जाता है, उनको बचा कर रखा जाता है, सो that वो तब काम आए जब उनकी हमें आगे जरूरत पड़े। तो रिजर्व रिसोर्स वो रिसोर्स है जिनके अंदर पोटेंशियल है, जिनके लिए हमारे पास टेक्नोलॉजी है, लेकिन फिर भी आज के टाइम पर हम उन्हें यूज नहीं कर रहे हैं। I hope so resource classification आपका होता होगा कंप्लीट। आज के टाइम पर कई सारे ऐसे रिसोर्स हैं जो लिमिटेड है नेचर में, जो बिल्कुल लिमिटेड नंबर में पाए जाते हैं, जिसकी वजह से आज के टाइम पर एक बहुत इंपॉर्टेंट जरूरत है कि हम इन रिसोर्सेज को कंजर्व करें, क्योंकि रिसोर्सेज की संख्या दिन ब दिन कम होती जा रही है। कुछ भी रीजन हो सकता है उसका कि बहुत खराब तरीके से इस्तेमाल हो रहा है, अनफेयर यूज हो रहा है रिसोर्सेज का, कुछ लोग बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज को एंजॉय कर रहे हैं और कुछ लोगों के पास बिजली तक नहीं है। इन सब चीज़ों की वजह से हमको रिसोर्स को यूज़ करने के लिए प्रॉपर प्लानिंग बनाने की ज़रूरत है, प्रॉपर एक ऑर्गेनाइज तरीके से रिसोर्सेज का इस्तेमाल करने की जरूरत है, कैसे कोल यूज़ करेंगे, कैसे पेट्रोलियम यूज करेंगे। इसके लिए बनाई जाती है रिसोर्स प्लानिंग। इंडिया में जो रिसोर्स प्लानिंग होती है उसमें तीन स्टेप होते हैं। Resource planning is very similar to your exam planning. तुम अपनी एग्जाम प्लानिंग के टाइम पर क्या करते हो, सबसे पहले अपने सिलेबस को पूरा देखते हो। दूसरी चीज क्या करते हो, एक प्लानिंग स्ट्रक्चर बनाते हो, उसमें प्लानिंग स्ट्रेटजी बनाते हो, टाइम टेबल बनाते हो, ये देखते हुए कि तुमको पहले से क्या क्या आता है और क्या क्या पढ़ना है। और तीसरी चीज तुम क्या करते हो, तुमने जो टाइम टेबल बनाया है उसको अपने डेली रूटीन के साथ मैच करते हो कि क्या तुम उस टाइम टेबल पर फॉलो कर भी पाओगे या नहीं कर पाओगे। सिमिलर चीज होती है रिसोर्स प्लानिंग में। सबसे पहले क्या किया जाता है, चेक किया जाता है कि देश के अंदर कितने रिसोर्स है, यानी identify and making a list of present resource. दूसरा क्या किया जाता है, स्ट्रैटेजी बनाई जाती है, प्लानिंग स्ट्रक्चर बनाया जाता है कि कैसे हम इन रिसोर्सेज को यूज करने वाले हैं with the help of present technology. और तीसरा होता, तीसरा क्या होता है, हमने जो प्लान बनाया है रिसोर्स के लिए उसको हम मैच करते हैं कि वो हमारे नेशनल डेवलपमेंट प्लान, पूरे देश के डेवलपमेंट प्लान से मैच कर रहा है या नहीं। कहीं ऐसा तो नहीं है कि हमने जो प्लान बनाया उससे देश को नुकसान हो रहा हो। तो ये तीन स्टेप्स होते हैं। पहला identifying and making a list of present resource, दूसरा फ्रेमिंग अ प्लानिंग स्ट्रक्चर, और तीसरा make matching the resource development plan with national development plan. इस तरीके से हम रिसोर्स की प्लानिंग करते हैं इंडिया में। मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, लैंड रिसोर्स। हमारे इंडिया में जो जमीन है उसको अलग-अलग तरीके से यूज किया जाता है। कहीं पर फ्लैट जमीन है, प्लेन जमीन है तो उसको खेती में इस्तेमाल कर लिया जाता है, कहीं पर ऐसे ऊबड़ खाबड़ जिगजैग जमीन है तो उसका उस तरीके से यूज होता है। लेकिन इसमें जो एक इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है लैंड रिसोर्स में, वो होता है हमारा लैंड डिग्रेडेशन। लैंड डिग्रेडेशन क्या होता है? डिग्रेडेशन का मतलब होता है क्वालिटी खराब होना। तो लैंड डिग्रेडेशन का सिंपल मतलब क्या है, जमीन की क्वालिटी कब खराब होती है, जमीन की क्वालिटी का खराब होना। लैंड डिग्रेडेशन का सिंपल मतलब है जमीन की क्वालिटी का खराब होना। और जमीन की क्वालिटी कब खराब होती है, जब या तो वो फर्टाइल नहीं रहती या उसमें पानी नहीं बचता या कुछ भी हम कह सकते हैं जब उसका सॉइल इरोजन हो जाता है। तो इसके कॉजेस क्या हैं, क्या कारण है कि लैंड की क्वालिटी, जमीन की क्वालिटी खराब हो रही है? तीन मेन कारण माने जाते हैं। Number one is the over irrigation. कई सारे एरियाज में क्या होता है, फार्मर्स ज्यादा से ज्यादा इनपुट के चक-, ज्यादा से ज्यादा आउटपुट के चक्कर में कि ज्यादा से ज्यादा उनको फाइनल अच्छे रिजल्ट्स मिले। कई बार बहुत ज़्यादा पानी दे देते हैं ज़मीन को, जिससे ज़मीन की क्वालिटी ख़राब हो जाती है और लैंड डिग्रेड हो जाती है। सेकंड होता है ओवर ग्रेजिंग ये बहुत कॉमन प्रॉब्लम है। जो चरवाहे होते हैं, जो अपने जानवर को चारा चराने ले जाते हैं, वो क्या करते हैं, एक ही एक जगह पर बार बार अपने जानवर को चारा चरवाने के लिए ले जाते हैं, जिससे उस जगह की ज़मीन को रिकवरी करने का टाइम नहीं मिल पाता है। इसकी वजह से भी ज़मीन की क्वालिटी खराब होती है। और तीसरा बहुत ही इंपॉर्टेंट रीजन होता है माइनिंग एक्टिविटीज़ इंडस्ट्रीज़ की वजह से। क्या होता है, जो माइनिंग एक्टिविटीज़ होती हैं, उससे ज़मीन पर बहुत ही ज़्यादा बर्डन पड़ता है, प्रेशर पड़ता है, लोड पड़ता है, जिससे ज़मीन के अंदर डीप क्रैक्स आ जाते हैं और ज़मीन की क्वालिटी खराब हो जाती है। तो अब इस लैंड डिग्रेडेशन की प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे किया जाए? वेरी सिंपल इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहला तो क्या करो, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे लगाओ। ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे लगाओ यानी कि एफॉरेस्टेशन करो तो तुम्हारी लैंड डिग्रेडेशन की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। दूसरा क्या कर सकते हैं, ये जो ग्रेजिंग हो रही है, ये जो जानवर चारा चर रहे हैं, इसको लेकर अवेयरनेस फैला सकते हैं, इसको लेकर प्रॉपर मैनेज कर सकते हैं कि बता सकते हैं कि देखो भाई ऐसे जानवर को चारा मत चरवाओ, ऐसे करो कि पहले एक ज़मीन पर जाओ, फिर उस ज़मीन को टाइम दो, फिर दूसरी ज़मीन पर जाओ। तो यानी कि दूसरा स्टेप हम ले सकते हैं मैनेजमेंट ऑफ ग्रेजिंग एक्टिविटीज़। और तीसरा स्टेप क्या ले सकते हैं, controlling the mining activities, strategically controlling the mining activities. अब देखो माइनिंग को रोक तो सकते नहीं है परमानेंट, लेकिन हम क्या कर सकते हैं, माइनिंग एक्टिविटीज वालों को बोल सकते हैं कि देखो आप जमीन पर इससे ज्यादा प्रेशर मत डालना, इससे ज्यादा लोड मत डालना, वरना जमीन खराब हो जाती है, प्रॉपर कुछ ऐसे लॉस बना दे। तो ये तीन स्टेप से आप क्या कर सकते हो, इन तीन स्टेप से हम लैंड डिग्रेडेशन की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, सॉइल, मिट्टी। मिट्टी बहुत ही इंपॉर्टेंट रिसोर्स है। मिट्टी की एक इंपॉर्टेंट चीज जो आप याद रखना, उसकी जो टॉप मोस्ट लेयर होती है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि उससे रिलेटेड अभी बहुत चीजें आने वाली हैं। हमारे इंडिया में छह टाइप की सॉइल पाई जाते हैं, वन बाय वन सबको पढ़ेंगे, जो इंपॉर्टेंट है वही चीज पढ़ेंगे। Number one is alluvial soil. ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये इंडिया में सबसे ज्यादा पाई जाती है और ये तीन इंपॉर्टेंट हिमालय रिवर से मिलकर बनती है। वो तीन हिमालयन रिवर कौन सी है? B I G, Brahmaputra, Indus and Ganga. Big इसकी सिंपल सिंपल ट्रिक है, ठीक है। अब एलुवियल सॉइल को दो पार्ट्स में क्लासीफाई किया जाता है, न्यू एलुवियल, ओल्ड एलुवियल। जो नई वाली एलुवियल सॉइल होती है उसको खद्दर बोलते हैं और पुरानी वाली एलुवियल सॉइल को बंगर बोलते हैं। और ऑब्वियस है जो नई वाली एलुवियल सॉइल होगी यानी कि खद्दर, ये ज्यादा फर्टाइल होगी as compare to Bangar. Very simple. Move on करते हैं नेक्स्ट पर। इसकी मैंने मैप आपको बता रखा है मैप वर्क की वीडियो में, तो उसको जाकर देख लेना। तेरह मिनट की वीडियो है, बहुत अच्छी वीडियो है, मजा आ जाएगा उस वीडियो को देखकर। ब्लैक सॉइल, ब्लैक सॉइल क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि इसको बेस्ट सॉइल माना जाता है कॉटन को ग्रो करने के लिए, इसलिए इसको ब्लैक कॉटन सॉइल भी कहा जाता है, इसको रिगर सॉइल भी कहा जाता है। और ये बहुत ही फाइन होती है और इनके अंदर बहुत अच्छी कैपेसिटी होती है कि नमी को होल्ड कर सके, वाटर मॉइस्चर को होल्ड कर सके। थर्ड होता है red and yellow soil. Red and yellow soil क्यों जरूरी है? इससे कई बार सवाल बनता है एमसीक्यूज में कि रेड एंड येलो सॉइल का कलर रेडिश क्यों होता है। ये इसलिए होता है क्योंकि ये जो सॉइल होती है ये डेवलप होती है रॉक्स पर, और रॉक में जाकर क्या हो जाता है, आयरन जब जाकर मिल जाता है तो उससे रेड कलर इन सॉइल के अंदर आ जाता है। तो रेड रेडिश कलर जो होता है वो इन सॉइल का, it is due to the diffusion of iron into the rocks. Diffusion यानी कि सिंपली रॉक्स के अंदर जाकर आयरन का मिलना, जिसकी वजह से इनका कलर रेडिश हो जाता है, ठीक है। और इसका मैं मैप वर्क करा चुका हूँ, जिसने भी वो मैप वर्क कर रखा है वो इजीली बोल सकता है कि ये कहाँ पाई जाती है, वो ये कहाँ पाई जाती है। इसकी सिंपल ट्रिक मैंने आपको बता भी रखी है, ठीक है।
फोर्थ होता है लेटराइट सॉइल। लेटराइट सॉइल में लेटर का मतलब होता है ब्रिक। ये जनरली उन एरियाज में पाई जाती है जहाँ पर हाई टेम्परेचर और हैवी रेनफॉल होता है, और हाई टेम्परेचर होने की वजह से जो सॉइल के अंदर जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, छोटे-छोटे डिकम्पोजर्स होते हैं, वो मर जाते हैं, जिसकी वजह से सॉइल के अंदर जो ह्यूमस कंटेंट होता है वो बहुत ही कम होता है। ये सवाल भी एमसीक्यू में आ सकता है कि जो ह्यूमस कंटेंट है लेटराइट सॉइल के अंदर वो कम क्यों होता है। It is due to the fact कि जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो मर जाते हैं हाई टेम्परेचर में रहने की वजह से। Last soil, not last soil, last second soil, arid soil. ये जो सॉइल होती है इसकी में मेन खासियत ये होती है कि ये red, brown to red range करती है कलर में, और ये इतनी ज़्यादा फर्टाइल नहीं होती है, लेकिन अगर इनको प्रॉपर इरिगेशन किया जाए तो ये क्या हो जाते हैं, ये फर्टाइल हो जाती हैं। इन सॉइल के अंदर भी क्या होता है, हाई टेम्परेचर की वजह से ह्यूमस की कमी होती है, मॉइस्चर कंटेंट की कमी होती है। क्यों? क्योंकि हाई टेम्परेचर क्या करता है, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को मार देता है। तो फोर्थ, नॉट फोर्थ यार मैं क्या बोल रहा हूँ, लास्ट सॉइल होती है फॉरेस्ट सॉइल, ठीक है। फॉरेस्ट सॉइल बेसिकली हिली और माउंटेनियस एरियाज में पाई जाती है, और ये जो सॉइल है ये इसलिए इंपॉर्टेंट होती है क्योंकि ये हमारी ट्रिक की सबसे पहली सॉइल है, F double A V R, F for forest. Forest generally कहाँ पाई जाती है, अब जि-, जिसको ये ट्रिक समझ में नहीं आई, अगेन I am saying महाभारत की वीडियो देख लेना, ठीक है। एफ का सिंपल मतलब होता है फॉरेस्ट सॉइल से, और फॉरेस्ट सॉइल हमारी कहाँ पाई जाती है, हिमाचल प्रदेश साइड पाई जाती है, जम्मू एंड कश्मीर साइड पाई जाती है। यहाँ आपका ये मेन मेन सॉइल भी खत्म हो जाता है। मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर, जाते हैं सॉइल एरोजन। सॉइल एरोजन क्या होता है, मैंने बोला था सॉइल में अपर मोस्ट लेयर होती है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है, लेकिन क्या होता है, सपोज करो ये सॉइल है, यहाँ से बहुत तेज पानी बहते हुए आएगा तो ये क्या करेगा, पानी की सबके टॉप जो सॉइल है उसकी सबसे टॉप वाली लेयर को अपने साथ बहता चला बहाता चला जाएगा। ये इस प्रोसेस को हम बोलते हैं सॉइल एरोजन, यानी कि जब सॉइल की टॉप मोस्ट लेयर क्या होती है, हट जाती है, रिमूव हो जाती है, इस प्रोसेस को हम सॉइल एरोजन बोलते हैं। कैसे हटती है, जनरली ये पानी से ही हटती है, यानी कि सॉइल एरोजन क्या है, the removal of upper most layer of soil is known as soil erosion. और ऐसा नहीं है कि एक बार लेयर हट गई तो वो लेयर कभी आती नहीं है, जैसे ये जो पानी है ये लेयर को हटाएगा तभी की तभी कुछ टाइम के अंदर अंदर एक नई लेयर भी फॉर्म हो जाती है, यानी कि सॉइल एरोजन और सॉइल फॉर्मेशन दोनों साथ साथ ही चलते रहते हैं, जिससे बैलेंस बना रहे, ठीक है। अब सॉइल एरोजन की प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे किया जा सकता है, अगर मैं पूछूं, सॉइल एरोजन की प्रॉब्लम को सॉल्व करने का सिंपल तरीका है, ये जो पानी आ रहा है, जो इसको बहा रहा है, इसकी स्पीड को स्लो कर दो। स्लो पानी थोड़ी ना बहा पाएगा पा-, अ, सॉइल की टॉप मोस्ट लेयर को। तो इसके लिए हम तीन स्टेप करते हैं पानी की स्पीड को स्लो करने के लिए। नंबर वन स्टेप होता है स्ट्रिप क्रॉपिंग। स्ट्रिप क्रॉपिंग में क्या करते हैं, सपोज करो ये बहुत बड़ी बहुत बड़ी जमीन है, तो हम क्या करेंगे, इसको छोटी-छोटी स्ट्रिप्स में काट देंगे इस जमीन को। इससे क्या होगा, छोटी-छोटी लंबी-लंबी स्ट्रिप्स में काट देंगे और फिर इन पर फार्मिंग करेंगे, खेती करेंगे। इससे क्या होगा, सपोज करो यहाँ से पानी आता है तो ये पहली स्ट्रिप से टकराएगा, थोड़ी स्लो हो जाएगा, दूसरी पे और स्लो हो जाएगा, तीसरी पे और स्लो हो जाएगा। इससे क्या होगा, सॉइल एरोजन नहीं हो पाएगा। दूसरा स्टेप क्या होता है सॉइल एरोजन को से बचने के लिए, contour ploughing. Contour ploughing contour ploughing में भी हम सिमिलर चीजें करते हैं। आपने जीने देखे होंगे, इस इस तरीके से होते हैं। इसी तरीके से कॉन्ट्योर प्लफिंग में हम क्या करते हैं, फार्मिंग करते हैं कि इस तरीके से हम अपनी लैंड को डिवाइड कर देते हैं, सो that क्या होगा, पानी आएगा, पहले पहले स्टेप पर जाएगा, दूसरे पे आते आते इसकी स्पीड स्लो हो जाएगी। तीसरा तरीका बहुत कॉमन होता है, इसमें होता है मेकिंग शेल्टर बेल्ट्स। कई एरियाज में आपने देखोगे बहुत लंबी लंबी लाइन में क्या होता है, पेड़ लगे हुए होते हैं, बहुत ही लंबी लाइन में, बहुत बड़े बड़े पेड़। उनको क्यों लगाया जाता है, सो that जब पानी वहाँ आए तो हर एक एक पेड़ से टकराते टकराते पानी की स्पीड स्लो हो जाए और सॉइल एरोजन ना हो पाए। ये तीन स्टेप होते हैं सॉइल एरोजन से बचने के लिए, सॉइल एरोजन को कंजर्व, सॉइल को कंजर्व करने के लिए। I hope so आपको ये चैप्टर समझ आया हो। मूव ऑन करते हैं हमारे नेक्स्ट चैप्टर पे। नेक्स्ट चैप्टर हमारा आता है forest and wild life resources. इस चैप्टर को हम बहुत ही जल्दी कवर कर लेंगे, बहुत ही छोटा सा चैप्टर है। बेसिकली हम लोग क्या करते हैं, हमारे इंडिया में जो प्लांट्स और एनिमल्स हैं इनको, इनके एग्जिस्टेंस को फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं और कहते हैं कि ये लोग जिए तो जिए, नहीं जीना है तो नहीं जिए। ये बहुत ही गलत तरीका होता है इनको देखने का। बेसिकली इनका रहना भी उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना हमारा इस एनवायरनमेंट में रहना इंपॉर्टेंट है। इसको लेकर क्या कर रखा है, इनकी पॉपुलेशन के बेसिस पर IUCN ने, international union for conservation of nature and natural resources ने क्या कर रखा है, ये जो अलग-अलग प्लांट्स और एनिमल्स की स्पीसीज है इनको कुछ-कुछ पार्ट्स में क्लासिफाई किया है on the basis of their population. Number one classification होता है नॉर्मल स्पीसीज। नॉर्मल स्पीसीज में वो सभी स्पीसीज आ जाती हैं प्लांट्स और एनिमल्स की जिनकी पॉपुलेशन नॉर्मल है, यानी अभी उस पर कोई खतरा नहीं मंडरा रहा है। जैसे ह्यूमन की पॉपुलेशन तो नॉर्मल से भी ज्यादा है, लेकिन इनकी पॉपुलेशन बस नॉर्मल है, ठीक है। दूसरा होता है इंडेंजर्ड स्पीसीज। इंडेंजर्ड स्पीसीज वो स्पीसीज होती हैं जिन पर खतरा मंडरा रहा है उनकी एग्जिस्टेंस के खत्म होने का, ऑलमोस्ट एक्सटिंक्ट होने का। तो ये वो स्पीसीज होती हैं which are in danger of getting extinct. Extinct, extinct का मतलब ऑलमोस्ट खत्म होने की कगार पर है। और ये क्यों हो रही है खत्म, क्योंकि इनको लेकर हम लोग कोई स्टेप नहीं कर रहे हैं इनको प्रोटेक्ट करने के लिए। वेरी सिंपल, जैसे कि इंडियन राइनो हो गया, ब्लैक डक हो गया। तो इंडेंजर्ड स्पीसीज में वो स्पीसीज आती हैं जिन पर खतरा मंडरा रहा है एक्सटिंक्ट होने का, ऑलमोस्ट खत्म होने का। तीसरा होता है वल्नरेबल। वल्नरेबल स्पीसीज वो स्पीसीज होती हैं जो अभी तो जिनकी पॉपुलेशन ठीक ठाक है, लेकिन इन पर खतरा मंडरा रहा है इंडेंजर्ड में आने का, यानी कि इन पर यह खतरा मंडरा रहा है कि कुछ ही टाइम के अंदर अगर इनको कंजर्व नहीं किया तो ये इंडेंजर्ड में आ जाएंगे। तो वल्नरेबल स्पीसीज वो एक स्पीसीज होती हैं जिनके ऊपर किसका खतरा मंडरा रहा होता है कि ये किसी भी टाइम किस में जा सकते हैं, इंडेंजर्ड में आ सकते हैं। तो इसके अगर मैं साइकिल बनाऊं तो कोई भी स्पीसीज सबसे पहले नॉर्मल होगी, नॉर्मल से फिर वो वल्नरेबल में जाएगी, वल्नरेबल से फिर वो कहाँ जाएगी, इंडेंजर्ड में जाएगी, और इंडेंजर्ड से फिर वो एक्सटिंक्ट हो जाएगी, ऑलमोस्ट खत्म हो जाएगी। चौथी स्पीसीज होती है rare species. Rare species generally वो होती है जिनकी ऑलरेडी बहुत ही कम पॉपुलेशन पाई जाती है, जो ऑलरेडी बहुत ही कम पॉपुलेशन में पाई जाती हैं, और इन पर भी खतरा मंडरा रहा होता है कि ये भी इंडेंजर्ड हो सकती हैं किसी भी टाइम पर। फिर आता है हमारा एंडेमिक स्पीसीज। एंडेमिक स्पीसीज वो स्पीसीज होती हैं जो किसी पर्टिकुलर एरिया में ही पाए जाते हैं, ऐसे प्लांट्स और एनिमल्स जो किसी पर्टिकुलर एरियाज में ही पाए जाते हैं, जैसे Andaman wild pig, Nicobar pigeon. इनको आप कभी ऐसे नहीं देखोगे कि अपने घर के आसपास या किसी और फॉरेस्ट में घूमते हुए, ये अपने एक पर्टिकुलर एरिया में ही देखने को मिलते हैं। और, और लास्ट होता है एक्सटिंक्ट स्पीसीज। वर्ड ही बता रहा है एक्सटिंक्ट स्पीसीज यानी कि जो खत्म हो चुकी हैं। ये वो स्पीसीज होती हैं जिनको लेकर प्रॉपर रिसर्च की गई, लेकिन पूरा रिसर्च करने के बाद भी इनके एग्जिस्टेंस के बारे में हम कोई भी, हमको कोई सबूत नहीं मिला। इसका एग्जाम्पल है pink head duck. I hope so आपको ये छह क्लासिफिकेशन समझ में आ जाते हैं। नहीं आया है तो आप मुझे टेलीग्राम पे मैसेज कर सकते हो, मैं आपको वहां पर भी आपके डाउट्स क्लियर कर दूंगा। उसके बाद आता है depletion of forest. Depletion of forest basically जो हमारे यहाँ के एनवायरमेंटलिस्ट थे और जो Geography की जिन्होंने किताब लिखी उन्होंने बताया है कि मेन तीन रीज़न होते हैं जिसकी वजह से जो फॉरेस्ट एरियाज है वो लगातार दिन ब दिन कम होता चला गया। इसका सबसे पहला रीज़न होता है ब्रिटिश का टाइम। ब्रिटिश के टाइम पर क्या हुआ था, कॉलोनियल पीरियड के टाइम पर agriculture, railways, harbour, harbour, commercial and mining activities, इन सब चीज़ों का डेवलपमेंट हुआ जिसकी वजह से बहुत सारे फॉरेस्ट एरिया को क्लियर किया गया था और इसकी वजह से जो forest as a resource deplete हुआ। ठीक है, पहला रीज़न ये माना जाता है फॉरेस्ट एरियाज के कम होने का। दूसरा रीज़न क्या माना जाता है, दूसरा रीज़न माना जाता है लार्ज स्केल डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स। ये जो बड़े-बड़े डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स होते हैं जैसे कि डैम्स या बड़ी-बड़ी इंडस्ट्रीज, फैक्ट्रीज का बनना, इनकी वजह से भी बहुत बड़ा बहुत बड़ा फॉरेस्ट एरिया को क्लियर किया जाता है और फॉरेस्ट एरियाज कम होता है, यानी कि फॉरेस्ट का डिप्लीशन होता है। अब आपको भी पता है कोई भी चीज़ जो आपके काम आती है वो एक रिसोर्स है, तो फॉरेस्ट भी तो आपके काम आ रही है, तो फॉरेस्ट को भी हम क्या बोल सकते हैं, रिसोर्स बोल सकते हैं। तो फॉरेस्ट का एज अ रिसोर्स कम होने के क्या रीज़न है, पहला, पहला कॉलोनियल पीरियड से रिलेटेड है, ब्रिटिश के टाइम से रिलेटेड है, और दूसरा तुम्हारा लार्ज स्केल डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स। एक और रीजन है जो रीजन के बारे में कोई ज्यादा बात नहीं करते हैं, वो रीजन बताया है एनवायरमेंटलिस्ट जो बड़े-बड़े एक्सपर्ट थे उन्होंने बोला है कि एक जो सबसे बड़ा फैक्टर जिसकी वजह से इंडिया में फॉरेस्ट एरिया कम हुआ है, फॉरेस्ट एरिया कम हुआ है या उसकी क्वालिटी खराब हुई है, वो है ग्रेजिंग और fuel, fuel wood collection. Grazing यानी कि जानवर का जाकर चारा चरना, इससे फॉरेस्ट एरिया को बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। मैंने बताया था इससे क्या होता है, ज़मीन की क्वालिटी खराब हो जाती है। और फ्यूल वुड कलेक्शन यानी कि लकड़ियों को कलेक्ट करना फॉरेस्ट से, कई सारे लोग क्या करते हैं, इतनी ज़्यादा लकड़ियों को फॉरेस्ट से कलेक्ट करने लगते हैं कि फिर वो फॉरेस्ट की चिंता ही नहीं करते और धीरे धीरे फॉरेस्ट खत्म होते चले जाते हैं। ये जो तीन रीज़न है इनको बेसिकली जो इकोनॉमिस्ट, नॉट इकोनॉमिस्ट, एनवायरमेंटलिस्ट ने बताया है कि ये तीन मेन रीज़न है फॉरेस्ट डिप्लीशन के पीछे पीछे। अभी हम क्या करते हैं, तो अब जो डिप्लीट हो रहे हैं, फॉरेस्ट लगातार कम हो रहे हैं, तो इनको कम से बचाने के लिए सो that हमारी साइकिल चलती रहे, एनवायरनमेंट की साइकिल चलती रहे, हम लोग मेंटेन रहे, हमारा एग्जिस्टेंस बना रहे, हम लोगों ने कुछ कुछ कदम उठाए हैं फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए, वाइल्ड लाइफ यानी कि ये जो एनिमल्स हैं इनको भी प्रोटेक्ट करने के लिए। इसको लेकर क्या-क्या कदम उठाए गए हैं इनके बारे में हम बात करते हैं वन बाय वन। इंडिया में wild life protection act implement किया गया था 1972 में, जिसमें क्या किया गया था, एक लिस्ट को पब्लिसाइज किया गया था, पब्लिश किया गया था, जिसमें यह था कि हमको इन इन स्पीसीज को क्या करना है, इनकी स्पीसीज को प्रोटेक्ट करना है, इनकी स्पीसीज की पॉपुलेशन को हमको क्या करना है, हमारे देश में मेंटेन करके रखना है। और इस प्रोजेक्ट का मेन ऑब्जेक्टिव क्या था कि ये जो इंडेंजर्ड स्पीसीज है जो दिन ब दिन कम होती जा रही है, इनकी पॉपुलेशन को सिंपली हम क्या करें, मेंटेन करें। और कैसे मेंटेन होगी, जब हम हंटिंग जैसी चीजें या और भी ऐसी पोचिंग जैसी चीजों को बैन कर देंगे, जिससे क्या होगा, लोग हंट करने नहीं जाएंगे। साथ ही साथ जब हम इनको लीगल प्रोटेक्शन दे देंगे जानवरों को कि आपके साथ कुछ गलत होता है तो सरकार आपके साथ खड़ी है, कानून आपके साथ खड़ा है। इसी को लेकर क्या किया गया था, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट को लेकर हमारे देश में कई सारे नेशनल पार्क्स बनाए गए हैं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज बनाई गई हैं, जिससे क्या हो सके, ये जो एनिमल्स हैं इनको एक शेल्टर मिल सके रहने के लिए, एक प्रॉपर एनवायरनमेंट मिल सके जहां पर ये लोग रह सकें और इनकी पॉपुलेशन खत्म ना हो। तो ये कुछ कुछ स्टेप्स लिए गए थे। साथ ही साथ सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्या किया था, कुछ और स्पेसिफिक स्पीसीज के लिए कुछ अलग अलग प्रोजेक्ट्स भी उठाए थे, जैसे टाइगर के लिए। टाइगर के लिए तो एक पर्टिकुलर एक प्रोजेक्ट ही बनाया दिया गया था जिसका नाम ही था प्रोजेक्ट टाइगर। प्रोजेक्ट टाइगर एक बहुत ही वेल पब्लिसाइज्ड एंड बहुत फेमस प्रोजेक्ट था जो पूरे वर्ल्ड में वाइल्ड लाइफ के मामले में फेमस हुआ था, क्योंकि इससे इंडिया को टाइगर की पॉपुलेशन बढ़ाने में, मेंटेन करने में फ़ायदा भी हुआ था। आज के टाइम पर धीरे धीरे फ़ायदा उसका कम होता गया, लेकिन स्टार्टिंग में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा हुआ था। इसमें क्या किया गया था, इसके तहत कई सारे नेशनल पार्क और टाइगर रिजर्व्स को बनाया गया था, जैसे जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है, इन सभी चीज़ों को बनाया गया था। और साथ ही साथ इसमें ये नहीं बोला गया था कि हमको सिर्फ टाइगर को प्रोटेक्ट करना है, इसमें यह भी बोला गया था कि और भी जो स्पीसीज हैं जो टाइगर से रिलेटेड हैं या जो इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंट इशूज़ हैं, उन सबको भी हमको प्रोटेक्ट करना है। क्योंकि ऐसा नहीं है कि आपने खाली टाइगर को प्रोटेक्ट कर लिया और बाकी छोटे छोटे जानवरों को मरने दिया तो टाइगर क्या खाएगा, फिर तो टाइगर भी एक टाइम के बाद खत्म ही हो जाएगा। तो इसीलिए ओवरऑल माना जाता है अगर तुमको प्रोटेक्ट करना है तो पूरा इकोलॉजिकल प्रोटेक्ट ही करना पड़ेगा, किसी एक स्पीसी को प्रोटेक्ट करके कोई फायदा नहीं था। तो प्रोजेक्ट टाइगर में सिर्फ टाइगर को ही नहीं प्रोटेक्ट किया गया, बाकी सभी इकोलॉजिकल चीज़ों को भी प्रोटेक्ट करने पर ध्यान दिया गया। और बाद में क्या हुआ, 1980 1986 में भी जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट आया, उसमें फिर क्या करने लगे हम, कुछ कुछ बटरफ्लाइज को भी, एक ड्रैगन फ्लाई को भी, इन सबको भी हम इस लिस्ट में रखने लगे कि हमको इनको भी प्रोटेक्ट करके रखना है। 1991 में हमने प्लांट्स को तक कैटेगराइज कर लिया कि ये प्लांट्स की छह स्पीसीज को हमको हमारे देश में मेंटेन करके रखना है। तो क्या होने लगे, थोड़े धीरे धीरे जैसे टाइम बीता नए नए स्टेप्स ले जाने लगे, सो that हम क्या कर सके, प्लांट्स और एनिमल्स को प्रोटेक्ट करके रख सके। इंडिया में जितना भी फॉरेस्ट एरिया उसको तीन पार्ट्स में क्लासीफाई करते हैं, reserve, protected and unclassed. Unclassed project वैसे ही बता, अनक्लास्ड फॉरेस्ट बेसिकली सिंपल बता देता हूँ, ये वो फॉरेस्ट एरिया होता है जब आप यहाँ से कहीं पर भी रोड पे जा रहे होते हो, अपने अगल बगल जंगल देख रहे होते हो, ये पूरा अनक्लास्ड है, ये बेसिकली वेस्ट लैंड इसको हम कह सकते हैं। तो जितना एरिया जिसमें पब्लिक को एंट्री मिल सकती है, नॉर्मल सिटीजन को, वो वो सब हमारा अनक्लास्ड होता है। और जितना एरिया जिसमें एक नॉर्मल इंसान, नॉर्मल पब्लिक को एंट्री नहीं मिलती, वो हमारा रिजर्व या प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट होता है। रिजर्व या प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट के दो एम होते हैं बेसिकली। इनके दो एम क्या होते हैं, पहला तो जो स्पीसीज हैं, जो प्लांट्स और एनिमल्स हैं, इनको इनका प्रॉपर एनवायरनमेंट प्रोवाइड करना, और दूसरा यहाँ से इन जो फॉरेस्ट है रिजर्व और प्रोटेक्टेड से, इनसे कॉमर्शियल पर्पस की चीज़ों को ऑब्टेन करना। जैसे इन फॉरेस्ट में जनरली टिम्बर को ग्रो कर किया जाता है, क्योंकि टिम्बर की लकड़ी बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है, ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग वुड होती है और ये कॉमर्शियल पर्पज में काम आती है। तो सिंपल है, ये जो रिजर्व फॉरेस्ट होते हैं, प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट, इनका यूज कॉमर्शियल पर्पज के लिए किया जाता है। जो अनक्लास्ड फॉरेस्ट होते हैं ये वेस्ट लैंड टाइप्स होती हैं, जहाँ पर कोई भी एंट्री, किसी को भी एंट्री मिल सकती है, लेकिन रिजर्व और फॉरेस्ट, रिजर्व और प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट में किसी भी नॉर्मल सिटीजन को विदाउट परमिशन एंट्री नहीं मिलती है। ओके, मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर, इज़ कम्युनिटी एंड कंजर्वेशन। हमारे इंडिया में कई सारी ऐसी कम्युनिटीज हैं जिनके लिए उनका घर क्या है, जिनके लिए उनका घर ये फॉरेस्ट एरियाज ही है। जैसे झारखंड में आदिवासी हैं तो उनके लिए क्या है, ये फॉरेस्ट एरियाज ही उनका घर है। इसीलिए क्या हुआ है, कई सारे एरियाज में ये जो विलेजर्स हैं, गाँव वाले, इन्होंने खुद से लड़ा है सरकार के खिलाफ कि हमको क्या करना है, फॉरेस्ट एरियाज को प्रोटेक्ट करना है। कई सारी जगहों पर, जैसे राजस्थान की अलवर डिस्ट्रिक्ट है, वहां पर पांच गाँव ने मिलकर क्या कर रखा है, अपने खुद के रूल्स एंड रेगुलेशंस बना रखे हैं कि अगर आप यहाँ पर आते हो तो यहाँ के फॉरेस्ट एरियाज में आप ये ये चीजें नहीं कर सकते हो। जैसे उन्होंने हंटिंग को बैन कर रखा है, अगर आप यहाँ के फॉरेस्ट में आए तो हम आपको हंटिंग करने ही नहीं देंगे। उन्होंने बोला है हम आपको किसी भी ऐसी स्पीसीज को नहीं मारने देंगे जिनको आप मारना चाहते हो, सो that आप उसको उससे प्रॉफिट कर सको या बिजनेस कर सको। जैसे कई बार क्या होता है टाइगर को मारा जाता है उसकी स्किन के लिए, तो उन्होंने ये सभी चीज़ों को क्या कर रखा है, बैन कर रखा है। हमारे इंडिया में भी जो ज्वाइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट है उसने क्या, उसने क्या रियलाइज किया, उसने रियलाइज किया है कि अगर हमको फॉरेस्ट को सच में प्रोटेक्ट करना है तो हमको इन लोकल लेवल के लोगों की मदद लेनी पड़ेगी। सपोज करो ये फॉरेस्ट है तो उसी के आसपास गाँव भी होते हैं, तो जेएफएम ने क्या डिसाइड किया कि हम क्या करेंगे, इन फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट करने का पूरा सिक्योरिटी का चार्ज किसको दे देंगे, ये जो अगल बगल के जो विलेजेस होंगे इनके लोकल इंस्टीट्यूशंस को दे देंगे। और इसमें जेएफएम बेसिकली करती क्या है, बदले में क्या करती है जेएफएम, इन विलेजर्स को थोड़ा बहुत प्रॉफिट दे देती है जो भी इनको फॉरेस्ट से मिलता है। तो बेसिकली ज्वाइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट ने एक इस तरीके से प्रोग्राम इंप्लीमेंट किया है जिसमें वो फॉरेस्ट एरियाज को प्रोटेक्ट करती है with the help of local institutions या with the help of local villagers, और बदले में वो क्या करती है, ये जो लोकल विलेजर्स हैं इनके साथ थोड़े बहुत प्रॉफिट्स को शेयर भी कर देती है। हमारे इंडिया में भी कई सारे मूवमेंट हुए थे, जैसे हिमालयाज में चिपको मूवमेंट हुआ था, टेहरी डैम पर बीच बचाओ आंदोलन हुए थे। ये सभी मूवमेंट क्या है, ये सभी मूवमेंट एग्जाम्पल है कि कैसे अलग अलग कम्युनिटीज ने मिलकर आकर फॉरेस्ट एरियाज को प्रोटेक्ट करने की कोशिश की है। तो जब ये अलग-अलग कम्युनिटीज़ जिनमें से जो आदिवासीज हैं एंड ऑल ये सब लोग हैं, ये सब लोग अगर फॉरेस्ट की इंपॉर्टेंस समझ रहे हैं तो आप लोग क्यों नहीं समझ रहे हो? सवाल सिंपल है, ठीक है। अगर फॉरेस्ट एरियाज खत्म हो जाएंगे तो ये दुनिया भी ऑलमोस्ट खत्म ही हो जाएगी, क्योंकि ये हमारी दुनिया बहुत ही एक साइकिल पर टिकी हुई है और इस साइकिल का एक भी फैक्टर खत्म हुआ तो ये पूरी दुनिया ही खत्म हो जाएगी। इसीलिए हमको फॉरेस्ट एरियाज को प्रोटेक्ट करना जरूरी है। अगर मैं पूछूं why do we need to conserve the forest area, तो इसका सिंपल आंसर है क्योंकि जो फॉरेस्ट एरिया है वो बहुत ही लिमिटेड है, वो बहुत ही लिमिटेड है और साथ ही साथ अगर फॉरेस्ट एरियाज पे ऐसे ही गलत गलत फैक्टर से उसका डिप्लीशन होता रहा तो इकोलॉजिकल बैलेंस नहीं रहेगा, जिससे क्या होगा, पूरी इकोलॉजिकल साइकिल डिस्टर्ब हो जाएगी, लाइफ साइकिल डिस्टर्ब हो जाएगी और ह्यूमन का एग्जिस्टेंस भी खत्म हो जाएगा। ये हमारा चैप्टर खत्म होता है, कौन सा वाला, forest and wild life resources वाला। मूव ऑन करते हैं थर्ड चैप्टर पे, दैट इज वाटर रिसोर्सेज। बहुत ही छोटा सा चैप्टर है, ठीक है। बेसिकली हम सभी जानते हैं कि इस दुनिया में बहुत सारा पानी अवेलेबल है, लेकिन फिर भी हम देखते हैं कि दुनिया में क्या हो रहा है, पानी की शॉर्टेज हो रही है। ऐसा इसलिए है क्योंकि पानी तो बहुत सारा है, लेकिन जो फ्रेश वाटर है जो पीने के काम आ सकता है, यूज करने के काम आ सकता है, वो बहुत ही कम है। ओनली दुनिया के पूरे पानी में से सिर्फ 2.5% ऐसा पानी है, वाटर है जो फ्रेश वाटर है, और 2.5% में भी हमको क्या करना है, पूरी दुनिया के अंदर पानी को बांटना है, जिसकी वजह से हम कई बार सुनते हैं कि यहाँ पर पानी की शॉर्टेज है, वहां पर पानी की शॉर्टेज है। तो बेसिकली वाटर स्कैर्सिटी क्या है, वाटर स्कैर्सिटी कुछ भी नहीं है, इसका सिंपल मतलब एक ऐसी प्रॉब्लम जहां पर फ्रेश वाटर की कमी हो। देखो पानी की कमी नहीं है, फ्रेश वाटर की कमी है। तो water scarcity is simply the lack of fresh water resources. और इसके क्या रीजन हो सकते हैं पानी की शॉर्टेज होने के? दो रीजन माने जाते हैं। पहला रीजन बहुत कॉमन होता है कि आज के टाइम पर क्या हो रहा है, पॉपुलेशन बढ़ रही है, जिसकी वजह से पानी की डिमांड बढ़ रही है और जिसकी वजह से हमको लगता है पानी की शॉर्टेज हो गई है। सपोज पानी तो पहले, पहले जितना ही है, लेकिन आज के टाइम पर पॉपुलेशन बढ़ रही है, डिमांड बढ़ रही है, जिसकी वजह से पानी सब तक नहीं पहुंच पा रहा है और पानी की शॉर्टेज हो रही है। यानी कि पहला रीजन क्या होता है वाटर स्कैर्सिटी का, it is due to the larger population and its consequent greater demands. और दूसरा रीजन क्या है पानी की कमी का, दूसरा रीज़न आप सबको पता है, ये रीज़न होता है बैड क्वालिटी ऑफ वाटर के पानी तो बहुत है यार, देयर इज एम्पल वाटर, लेकिन अच्छा पानी जो फ्रेश वाटर है वो बहुत कम है। तो दो क्या रीज़न है, पॉपुलेशन को बढ़ना जिससे डिमांड्स का बढ़ना, उससे वाटर शॉर्टेज हो रही है, और दूसरा बैड क्वालिटी ऑफ वाटर एक बहुत बड़ा रीज़न है पानी की शॉर्टेज होने का। और इसीलिए आज के टाइम पर हमको क्या ज़रूरत है, हमको ज़रूरत है कि हमारे इंडिया में जितने भी फ्रेश वाटर के रिसोर्सेज हैं जहाँ से हमको पानी ऑब्टेन होता है, इनको कंजर्व करें और सही तरीके से मैनेज करें। इसको लेकर हमारे इंडिया में कई सारे प्रोजेक्ट्स बनाए गए, जैसे मल्टीपर्पज़ रिवर प्रोजेक्ट उसका क्लियर एग्जांपल है। ये जो प्रोजेक्ट्स बनाए गए थे ये पानी से रिलेटेड प्रोजेक्ट्स थे जिनको बनाया गया था बहुत सारे गोल्स को अचीव करने के लिए। मल्टी का मतलब होता है मैनी, पर्पस का मतलब गोल्स। तो ये वो रिवर प्रोजेक्ट्स होते थे, पानी से रिलेटेड प्रोजेक्ट्स होते थे जिनको बनाया गया था बहुत सारे, अ, गोल्स को अचीव करने के लिए। जैसे कि डैम होता था, डैम से हम क्या करते थे, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट भी करते थे, पावर सप्लाई भी करते थे और इलेक्ट वाटर सप्लाई भी करते थे, और साथ ही साथ ये हमको ऐसे टाइम पर भी काम आता था जब फ्लड्स होते थे या ड्रॉट होता था, ठीक है। तो इसको बनाया गया था बहुत सारे गोल्स के साथ साथ। तो multipurpose river project I think so आप लोग समझ जाते हो, ये वो रिवर प्रोजेक्ट्स होते थे जिनको बनाया गया था to achieve more than one goal. इसका क्लियर एग्जाम्पल होता है हमारा डैम। डैम बेसिकली होता क्या है, डैम एक तरीके का बैरियर है या ब्रेकर है between the natural flow of water. Suppose करो ये नदी थी, बहुत ही शानदार पानी बह रहा था, मैंने यहाँ पर डैम खड़ा कर दिया, तो डैम क्या हो गया, डैम बेसिकली एक बैरियर है जिसने क्या कर रखा है, पानी के नेचुरल फ्लो को रोक रखा है, ठीक है। तो डैम बेसिकली क्या होता है, डैम से हम बहुत सारे गोल्स को अचीव भी करते हैं, और डैम एक बेसिकली एक बैरियर टाइप है between the natural flow of water. और जवाहरलाल नेहरू जी ने क्या कहा था, ये जो डैम है ये हमारे मॉडर्न इंडिया के नए टेम्पल्स हैं, यानी कि इनको मंदिर कहा था उन्होंने, हमारे इंडिया के नए मंदिर कौन होंगे, ये डैम से होंगे। That Nehru ji said dams are the temple of modern India. लेकिन ये जो डैम है इनके बनने को कई बार अपोज किया जाता है, कई बार लोग कहते हैं कि डैम्स को इस एरिया में नहीं बनना चाहिए या उनके बनाने को कई बार क्रिटिसाइज किया जाता है। इसके क्या रीजन है, इसके मेनली चार रीजन निकल कर आते हैं। पहला जो रीजन है, जब कहीं पर डैम बनता है तो उसके पानी के नेचुरल फ्लो पर इफेक्ट करता है। सपोज करो ये पानी बहुत शानदार बह रहा था अभी, लेकिन यहाँ पर अब मैंने डैम कर दिया तो ये पानी का नेचुरल फ्लो, जो नेचुरल फ्लो था उसका वो रुक जाएगा, जिसकी वजह से क्या होने लगता है, सॉइल इरोजन की प्रॉब्लम आने लगती है, सॉइल की क्वालिटी खराब होने लगती है और पुअर सेडिमेंटेशन हो जाता है। सेडिमेंटेशन क्या होता है ये आपको अभी समझने की जरूरत है ही नहीं, पेपर रिलेटेड वीडियो है तो मैं डायरेक्ट डायरेक्ट चीज़ों को कवर करूंगा, ये आपको कभी और फुर्सत से मैं आपको समझा सकता हूँ, ठीक है। तो पहला रीजन क्या होता है, क्यों डैम्स को अपोज किया जाता है, क्यों, क्योंकि इससे पानी का नेचुरल फ्लो पे इफेक्ट पड़ता है और इससे पुअर सेडिमेंटेशन हो जाता है। दूसरा रीजन क्या होता है, जब भी कहीं पर डैम्स बनता है तो उसकी वजह से जो एक्वाटिक लाइफ है प्लांट्स एंड एनिमल्स की, उस पर बहुत ज़्यादा असर पड़ता है, क्योंकि हम ह्यूमन हैं, हम तो कहीं पर भी जाकर कहीं और जाकर बस लेंगे, हम कहीं पर भी अपना घर बना लेंगे, लेकिन ये लोग तो ऐसा नहीं कर सकते। इसकी वजह से क्या होता है, डैम्स के बनने की वजह से जो एक्वाटिक फ्लोरा एंड फौना है इनकी लाइफ पर बहुत ही ज़्यादा डेंजर आ जाता है। कई सारे जो एनिमल्स होते हैं वो तो उनको तो अपनी जान भी गंवानी पड़ती है, यानी कि dams makes it very difficult for the aquatic flora and fauna to migrate and affects their natural habitat. तीसरा क्या होता है, तीसरा हम लोगों से रिलेटेड है, जहां पर भी डैम बनता है वहां के आसपास के पूरे एरियाज को क्लियर किया जाता है, जिससे बहुत सारे लोगों को अपना घर छोड़कर, अपना गांव छोड़कर कहीं और किसी नई जगह पर जाना होता है, जिसकी वजह से उनको बहुत प्रॉब्लम होती है। तो ये जो तीसरा रीज़न है that is the large scale displacement of people. और चौथा रीज़न बहुत ही सिंपल है। चौथा रीज़न लोगों का मानना है कि आप डैम को बनाते हो सो that हम इन इन गोल्स को अचीव कर पाएंगे, जैसे कि हम फ्लड को कंट्रोल, बाढ़ को कंट्रोल कर पाएंगे, सूखे के टाइम पर हमको डैम काम आएंगे, लेकिन डैम काम आते तो है ही नहीं इस टाइम पर। तो लोगों का मानना है जब डैम अपने गोल्स को अचीव ही नहीं कर पा रहे हैं तो हम डैम बना क्यों रहे हैं, सिंपल सी बात है। तो इसीलिए डैम्स के बनने को अपोज किया गया है due to their inability to achieve their goal. जब भी जनरली हमको डैम की जरूरत पड़ी है, लोग कहते हैं हमको डैम से फायदा नहीं मिला, तो जब हमको फायदा नहीं मिल रहा है तो किसको फायदा मिल रहा है, तो फिर आप ये डैम क्यों बना रहे हो। तो चौथा रीजन बेसिकली क्या निकल कर आता है कि डैम्स को इसलिए अपोज किया जाता है due to their inability to achieve the goals such as controlling the flood या ड्यूरिंग द ड्रॉट। ठीक है, बेसिकली अब ये चार रीजन निकलते हैं जिनकी वजह से डैम्स को अपोज किया गया है। लेकिन डैम से कुछ कुछ बेनिफिट भी हुए हैं, जैसे कई सारे ऐसे एरियाज थे, रिमोट एरियाज, जहां तक पानी बिल्कुल ही नहीं पहुंच रहा था, वहां थोड़ा बहुत तो एटलीस्ट पानी पहुंच रहा है। कई सारे एरियाज में जहां पर क्रॉप नहीं लगाई जाती थी ऐसी जिनके लिए पानी चाहिए पड़ता है, अब वहां पर वो लोग क्या करते हैं, पानी वाली क्रॉप्स भी लगा सकते हैं। क्यों? क्योंकि डैम की वजह से पानी पहुंच जाता है। तो कुछ फायदे भी हैं, कुछ नुकसान भी है। हर चीज़ के दो पहलू होते हैं, फायदे नुकसान वाले, तो यहाँ पर भी सिमिलर चीज़ है। अभी मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर, दैट इज वाटर कंजर्वेशन। अब देखो, वैसे वैसे ही हम शुरू से बोल रहा हूँ मैं कि पानी लिमिटेड है, पानी लिमिटेड है, फ्रेश वाटर बिल्कुल कम है, फ्रेश वाटर की शॉर्टेज है, इसीलिए हमको क्या कर, क्या ज़रूरत है, पानी को कंजर्व करने की ज़रूरत है, पानी को बचाकर रखने की ज़रूरत है। तो कई सारे ऐसे एरियाज जो ये प्रॉब्लम को जनरली सफ़र करते हैं पानी की शॉर्टेज के, उन्होंने कुछ कुछ तरीके अपना रखे हैं। अब देखो, हर बंदा तो अपने घर में डैम बना नहीं सकता, तो लोगों ने क्या कर रखा है, छोटे छोटे तरीके बना रखे हैं। जैसे कि एक ऐसी सिस्टम होता है वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम। ये जनरली आप इसको राजस्थान में देखने को मिलेगा जहां पर पानी शॉर्टेज होती है, या उन एरियाज में जहां पर पानी की शॉर्टेज होती है। वो लोग क्या करते हैं, अपने घर के नीचे एक अंडरग्राउंड टैंक बना लेते हैं जिसको टंकास बोला जाता है, टैंक या टंकास बोला जाता है। और क्या करते हैं, छत पर जो भी बारिश का पानी गिरता है उस बारिश के पानी को पाइप की मदद से उन टैंक्स में स्टोर करते हैं और फिर उसको फ्यूचर में जब भी जरूरत पड़ती है यूज़ करते हैं। बेसिकली फ्रेश वाटर, पीने लायक पानी तुमको कहाँ से मिलता है, सिर्फ दो जगह से मिलता है, या तो बारिश का पानी या जो ग्राउंड वाटर है वहाँ का, ज़मीन के अंदर जो पानी है वो, जिसको आप हैंडपंप की मदद से निकालते हो। तो दो ही फ्रेश वाटर के रिसोर्सेज होते हैं। तो आप ऐसा तो है नहीं ज़मीन के अंदर से कोई पाइप निकाल लो, वो भी आप करते हो, जैसे कई लोगों के यहाँ मोटर लगी हुई होती है, है ना, तो वो भी आप कर सकते हो। बोरिंग होती है कई लोगों के यहाँ। और सिमिलर दूसरी चीज़ आप क्या कर सकते हो, अब हर इंसान तो अपने घर बोरिंग नहीं ना करेगा, हर इंसान के पास इतना पैसा नहीं है, तो वो क्या क्या कर लेता है, कोई सिंपल सिंपल तरीका अपना लेता है कि हमने क्या किया, जो छत पर पानी आएगा उस पानी को स्टोर करके अपने पास रखेंगे और इस तरीके से हम क्या करेंगे, फ्रेश वाटर को स्टोर करेंगे और फ्यूचर में यूज़ करेंगे। तो ये कुछ कुछ तरीके अपनाए जाते हैं इंडिया में पानी को कंजर्व करने के लिए, और इसी सिस्टम को हम वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम भी कहते हैं, जहाँ पर हम बारिश के पानी को कंजर्व करते हैं for the future needs. I hope so आपको ये टॉपिक भी क्लियर हुआ होगा, आपको ये इमेज भी दिख रही होगी जिसपे क्लियर एग्जांपल है कि वाटर को कैसे कंजर्व किया जाता है। यहाँ पर पाइप वाइप सब कनेक्टेड दिख रहा होगा। ये आपका इस चैप्टर का डी एंड होता है। इस चैप्टर से एक केस स्टडी आना पक्का है, तो इस चैप्टर की थ्योरी को जो मैंने पढ़ाया है वो एक, उसको एक बार रिवाइज जरूर कर लेना, क्योंकि ये पक्का ही पक्का आएगी एक केस स्टडी से चार नंबर की।
यहाँ होता है हमारे इस चैप्टर का डी एंड मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट चैप्टर पे। साथ ही साथ उसके पहले एक और चीज़ बोलूँगा, ये जो तीन चैप्टर्स है वीडियो को रोककर एक बार इन तीन चैप्टर्स से गो थ्रू कर लो। कोई भी डाउट लग रहा है कमेंट सेक्शन में टेलीग्राम पर मुझे बता देना, टेलीग्राम पर बता देना। कमेंट सेक्शन का मैं अभी रिप्लाई नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि अभी एग्जाम टाइम है, तो मैं अभी थोड़ा सा बिजी हूँ। तो आप टेलीग्राम पर मुझे मैसेज कर देना, मैं वहाँ आपके डाउट्स को क्लियर कर दूंगा। ओके, मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट चैप्टर पर, दैट इज एग्रीकल्चर। स्टार्ट करते हैं हमारे चैप्टर एग्रीकल्चर को। हम भी जानते हैं एग्रीकल्चर एक प्राइमरी एक्टिविटी है, इसमें मेनली क्या किया जाता है, फार्मिंग को किया जाता है। हमारे इंडिया में एग्रीकल्चर बहुत कॉमन प्रैक्टिस है। हमारे इंडिया में जितनी भी टाइप ऑफ फार्मिंग हो रही है उनको हम बेसिकली तीन पार्ट्स में क्लासीफाई करते हैं। तीन पार्ट्स में हम फार्मिंग को बांटते हैं। पहला होता है प्रिमिटिव, दूसरा होता है इंटेंसिव और तीसरा होता है commercial. Primitive subsistence farming generally गरीब किसानों के द्वारा की जाती है, जो छोटी सी जमीन पर क्या करते हैं, खेती करते हैं विद द हेल्प ऑफ पुराने टूल्स, प्राइमरी टूल्स जैसे कि हो, डग, हल, इन सब चीज़ों की मदद से। और साथ ही साथ ये जो फार्मर्स होते हैं ये बेसिकली कोई फर्टिलाइजर, पेस्टिसाइड्स इनका इस्तेमाल नहीं करते। ये बेसिकली मानसून पे ही यानी बारिश के पानी पर ही और पानी की नेचुरल फर्टिलिटी पर ही, इन्हीं सब चीज़ों पर डिपेंड करते हैं कि यही सब सब कुछ है। तो प्रिमिटिव सबसिस्टेंस फार्मिंग बेसिकली छोटी सी ज़मीन पर की जाती है विद द हेल्प ऑफ पुराने टूल्स। दूसरा होता है intensive subsistence farming. Intensive subsistence farming generally उन एरियाज में की जाती है जहां पर पॉपुलेशन बहुत हाई होती है, जिसकी वजह से खाने की डिमांड जो होती है वो बहुत ही ज़्यादा होती है। तो इस इस फार्मिंग को जनरली हम हाई पॉपुलेशन प्रेशर वाले एरियाज में करते हैं, जहां पर हम क्या करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन को ऑब्टेन करने के लिए, रिजल्ट को ऑब्टेन करने के लिए बहुत सारे बायोकेमिकल इनपुट्स का इस्तेमाल करते हैं। और तीसरा होता है commercial farming. Commercial farming word ही बताता है ऐसी फार्मिंग जिसको कॉमर्शियल पर्पज के लिए यूज़ किया जाता है। इसमें खास बात यह होती है कि यहाँ पर H Y V seeds, high yield variety seeds का यूज़ होता है, फर्टिलाइजर्स का यूज़ होता है, इंसेक्टिसाइड्स, पेस्टिसाइड्स, हर प्रकार के मॉडर्न इनपुट्स का यूज़ होता है। इसका क्लियर एग्जाम्पल है हमारा प्लांटेशन। प्लांटेशन में हम क्या करते हैं, किसी भी एक क्रॉप को बहुत ही बड़े लेवल पर, बहुत ही बड़े मास स्केल पर ग्रो करते हैं फॉर कमर्शियल पर्पस। जैसे चाय की, चाय पत्ती की प्लांटेशन होती है असम में और फिर उसको पूरे वर्ल्ड के अलग अलग हिस्सों में एक्सपोर्ट किया जाता है। ठीक है, अब हमारे इंडिया का जो क्रॉपिंग पैटर्न है, तो हमारे इंडिया में तीन टाइप की क्रॉप को ग्रो किया जाता है, रबी, खरीफ एंड जायद। रबी क्रॉप्स को हम विंटर क्रॉप्स बोलते हैं, खरीफ क्रॉप को हम मानसून क्रॉप्स ही बोलते हैं और जैद क्रॉप को जैद ही बोलते हैं। रबी क्रॉप बेसिकली ये जो क्रॉप्स होते हैं इनको लगाया जाता है, इनको सो किया जाता है at the time of October November के टाइम पर, और इनको हार्वेस्ट किया जाता है, इनको काटा जाता है मार्च अप्रैल के टाइम पर। ठीक है, जैसे कि अभी आज के टाइम पर आप देख रहे होगे वीट को ग्रो किया जा रहा होगा, तो अभी मार्च अप्रैल चल रहा है तो वीट को अब कटना शुरू हो चुका है, गेहूं जो है वो खेतों से अब कटना शुरू हो चुका है। क्यों? क्योंकि गेहूं एक रबी क्रॉप है। दूसरा होता है खरीफ क्रॉप। खरीफ क्रॉप को लगाया जाता है। खरीफ क्रॉप को लगाने की कोई फिक्स डेट नहीं है क्योंकि देश में मानसून के आने की कोई फिक्स डेट नहीं होती। तो बेसिकली हम बोलते हैं इन क्रॉप्स को हम ग्रो करते हैं, सो करते हैं तब जब देश के अंदर मानसून आता है या उस हिस्से के अंदर मानसून आता है, और इनको हम हार्वेस्ट करते हैं ऑलमोस्ट सितंबर अक्टूबर के टाइम टाइम तक हम इनको काट लेते हैं। कुछ कुछ क्रॉप्स होती हैं जो नवंबर तक भी चली जाते हैं। तो खरीफ क्रॉप क्या होती है, मानसून क्रॉप होती है जिनको ग्रो किया जाता है इन द स्टार्टिंग जब मानसून अराइव होता है, इनको हार्वेस्ट किया जाता है अक्टूबर के टाइम टाइम तक। और थर्ड बचता है हमारा जैद क्रॉप्स। तो ये जो रबी क्रॉप खरीफ क्रॉप के बीच में थोड़ा सा टाइम रह जाता है किसानों के पास, किसान भाई लोगों के पास, तो वो लोग क्या करते हैं, जैद क्रॉप्स को ग्रो करते हैं छोटे से सीजन में, जैसे कि मस्क मेलन, वाटर मेलन। ठीक है, इसका रबी क्रॉप्स का क्लियर एग्जाम्पल होता है हमारा वीट हो जाता है, बार्ली हो जाता है, पीस हो जाता है।
खरीफ क्रॉप्स का सिंपल एग्जांपल हमारा हो जाता है, सबसे इंपॉर्टेंट राइस हो जाता है, मेज हो जाता है, पैडी हो जाता है, और जैद क्रॉप्स का हो जाता है watermelon, musk melon. Move on करते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर, दैट इज अलग अलग क्रॉप्स की कंडीशंस को अब हम समझेंगे इस टॉपिक में। तो मूव ऑन करते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक में राइस को लेकर। राइस हमारे इंडिया की एक स्टेपल फूड क्रॉप है, सबसे ज़्यादा यूज़ करी जाने वाली, कंज्यूम करे जाने वाली क्रॉप है। अब मैं आपको सिंपल सी चीज़ बताता हूँ कैसे आप क्रॉप की कंडीशंस को याद करेंगे। इसको लेकर मैंने एक दो मिनट की वीडियो भी बना रखी होगी, वो भी आप एक देख लेना, ठीक है। राइस क्या है, खरीफ क्रॉप है। खरीफ क्रॉप यानी गर्मी वाली क्रॉप है। गर्मियों में क्या होता है, जो टेम्परेचर होता है वो 25 डिग्री सेल्सियस के आसपास होता है, ऑब्वियस है, या उससे ज़्यादा ही होता है। और जो रेनफॉल होता है वो क्या होता है, या तो 100 सेंटीमीटर या 100 सेंटीमीटर से ज़्यादा ही होता है। तो अब आपको ये बस याद कर लेना है कौन सी क्रॉप रबी है, कौन सी खरीफ है, और आप उसमें सिंपल सब में सेम कंडीशन लिख के आ सकते हो। ऐसा तो है नहीं आपके पेपर में सिर्फ रबी और खरीफ ही पूछेगा, मुश्किल से एक सवाल आएगा रबी या खरीफ पे कि ये इस क्रॉप की कंडीशन बता दो, इस क्रॉप की कंडीशन बता दो। तो अगर आपको ये याद है कि ये क्रॉप रबी है, ये क्रॉप खरीफ है, तो आप सीधा बोल सकते हो कि खरीफ क्रॉप है तो इसको टेम्परेचर चाहिए 25 से ऊपर और रेनफॉल चाहिए 100 सेंटीमीटर से ऊपर, दैट्स इट. और अगर रबी क्रॉप है तो रबी क्रॉप यानी विंटर सीजन वाली क्रॉप, तो इसको टेम्परेचर चाहिए 21 से कम और रेनफॉल चाहिए 75 टू 100। सिंपल सिंपल जी ट्रिक है। तो अगर मैं बोलूँ राइस है, अभी मैंने राइस की तरफ देखा भी नहीं है एक बार सही से, तो राइस है, राइस के लिए मैं बोलूँगा कि इसको टेम्परेचर चाहिए 25 से ज़्यादा, रेनफॉल चाहिए 100 सेंटीमीटर है उससे ज़्यादा। अभी देखता हूँ, बिल्कुल सही चीज़ है, और मैं लिटरली बोल रहा हूँ, मैंने अभी तक चेक भी नहीं किया था कि ये मैं जो बोल रहा हूँ वो सही था या गलत था, लेकिन मैंने ये ट्रिक अपने टाइम पे यूज़ की थी, आपको भी बता रहा हूँ। दूसरा आता है वीट। वीट हमारी रबी क्रॉप है, अगेन सेम चीज़ बोलूंगा, रबी क्रॉप यानी विंटर सीजन, यानी कि टेम्परेचर होता है 20-21 से कम ही कम, और रेनफॉल होता है 75 टू 100 सेंटीमीटर कम रेनफॉल होता है। सिमिलर चीज़ का यहाँ पे लिखी है, चेक कर लेते हैं। It requires cool growing season, ठंडक वाला सीजन चाहिए होता है, 20 डिग्री से कम ठंडक ही होती है, और रेनफॉल कितना 75, 50 टू 75, वेरी ऑब्वियस, 50 टू 75, 75 टू 100 सिमिलर चीजें हो जाती हैं। इसका दोनों का मतलब कम रेनफॉल ही निकल कर आता है। तो इस तरीके से आपको हर एक क्रॉप की कंडीशन याद हो जाएगी। अब बस ये याद कर लो रबी के लिए क्या कंडीशन है, खरीफ के लिए क्या कंडीशन है। मिलेट्स के लिए भी आप सेम चीज याद कर सकते हो, ज्वार, बाजरा, रागी, इन सब में आपको बस खाली ये याद करना है कौन सी रबी है कौन सी खरीफ है। टेम्परेचर और रेनफॉल तो आपको वैसे भी याद ही रहेगा। तो ये चीज़ मैं आपको स्किप कर रहा हूँ, ये चीज़ मैं आपको पीडीएफ में दे दूंगा, तो आप एक एक करके सबको देख भी सकते हो, ठीक है। मूव ऑन करते हैं शुगर केन पे। शुगर केन इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। इस चैप्टर से पांच मेन इंपॉर्टेंट क्रॉप निकल कर आती हैं, शुगर केन, राइस, वीट और कॉटन, और एक और कोई क्रॉप होगी तो मैं आगे बता देता हूँ, हो सकता है चार ही हो। शुगर केन जो होती है, शुगर केन को एक्चुअली चाहिए होता है temperature, basically sugar cane kharif crop है, यानी कि गर्मियों वाली क्रॉप है, तो इसको टेम्परेचर कितना चाहिए होता है, ऑलमोस्ट 21 से 27 डिग्री सेल्सियस चाहिए होता है, जैसा कि हमको पता है गर्मियों में होता ही है, यानी 25 से ऊपर भी लिख देंगे तो चलेगा। और इसको रेनफॉल चाहिए होता है 75 टू 100 या 100 सेंटीमीटर भी बोल सकते हैं। तो शुगर केन बेसिकली एक खरीफ क्रॉप है। हमको पता है खरीफ क्रॉप में दो चीज़ें होती हैं, टेम्परेचर कितना 25 से ऊपर, रेनफॉल कितना 100 सेंटीमीटर या उससे ऊपर। तो इन दोनों को लिखा हुआ कोई तुम्हारे नंबर नहीं काटेगा शुगर केन को लेकर, ओके। तो शुगर केन हमारा हो जाता है। फिर आता है ऑयल सीड्स। ऑयल सीड्स में कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे लिए। टी आता है, टी हमारे लिए, चाय पत्ती हमारे लिए इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके ये प्लांटेशन की, इसकी प्लांटेशन की जाती है हमारे इंडिया में, इसको बहुत बड़े लेवल पे असम में ग्रो किया जाता है, फिर वर्ल्ड के अलग अलग पार्ट्स में भेजा जाता है।
कॉफ़ी हमारे लिए कोई खास इंपॉर्टेंट नहीं है, बस इंपॉर्टेंट ये चीज़ याद रखना है कि हमारे इंडिया में कौन सी वैरायटी ऑफ कॉफ़ी को प्रोड्यूस किया जाता है, अरेबिका वैरायटी ऑफ कॉफ़ी को प्रोड्यूस किया जाता है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है non food crops. Non food crops में आ जाता है रबर। रबर हमारी इंपॉर्टेंट है, मैंने बोला ना पांच इंपॉर्टेंट थी, तो हमारी rice, wheat, cotton, rubber and this sugar cane, ये पांच ही इंपॉर्टेंट है। और रबर क्या होती है? रबर इक्वेटोरियल, इक्वेटोरियल क्रॉप है। इक्वेटोरियल क्रॉप का मतलब ऐसी क्रॉप जिसको हाई टेम्परेचर चाहिए, हाई रेनफॉल चाहिए, ठीक है। तो हाई टेम्परेचर इसको चाहिए होता है अबव 25 और हाई रेनफॉल का मतलब 200 सेंटीमीटर। तो रबर सिंपल है, रबर को ये याद कर लो इक्वेटोरियल क्रॉप क्या होती है, और अगर तुमको पता है इक्वेटोरियल क्रॉप क्या होती है तो भाई मजे ही मजे हैं। बस, बस, बस इक्वेटोरियल क्रॉप यानी कि जिसको high temperature, high rain, high temperature, high rainfall, simple that's it. तो rubber requires high temperature and high rainfall. मैं इसीलिए इतनी बार बोल देता हूँ चीज़ों को सो that आपको अभी के अभी भी याद हो जाए। मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट पे, that is हमारा आता है नेक्स्ट जो है कॉटन। कॉटन हमारी खरीफ क्रॉप है। कॉटन खरीफ क्रॉप है यानी गर्मियों वाली क्रॉप है। तो इसमें मैं कुछ कुछ चीज़ें बोल सकता हूँ। खरीफ यानी कि गर्मियों का सीजन, यानी कि टेम्परेचर चाहिए 25 से ऊपर और रेनफॉल चाहिए 100 सेंटीमीटर या उससे ज़्यादा। चेक कर लेता हूँ सही बोला है या नहीं। ओके, ये चीज़ तो मतलब पहला पॉइंट तो ऑब्वियस है, ये चीज़ आपको पता होगी अगर आप रिसोर्स एंड डेवलपमेंट पढ़ के आए हो कि कॉटन को ब्लैक सॉइल पर ही सबसे अच्छे से ग्रो किया जाता है। दूसरी चीज़ मैं पढ़ लेता हूँ, it requires high rainfall. High rainfall यानी 100 से ज़्यादा, सिंपल है। और ब्राइट सनशाइन, ब्राइट सनशाइन कब होगी? जब गर्मी पड़ेगी यानी 25 से ज़्यादा। आपको एग्जैक्टली लाइन सेम लिख के नहीं आनी है पेपर में, जो पेपर में जो आपने बुक में पढ़ रखी है। अगर आप टेम्परेचर और रेनफॉल लिखोगे तो और भी अच्छा इंपैक्ट पड़ता है आपके आंसर पे, क्योंकि सब फिर सामने वाले को लगेगा कि ये बंदा पढ़कर आया है, ठीक है। मुश्किल से एक या दो क्रॉप पूछ लेगा पेपर में, उन्हीं में से आप अगर ऐसे लिख के आ जाते हो कि इसको इतना टेम्परेचर इतना रेनफॉल चाहिए, मजे ही मजे हैं, ठीक है। और अगर आपको ये ट्रिक अच्छी नहीं लग रही है तो फिर सीधा सीधा ही करना पड़ेगा, पांचों की पांचों क्रॉप की कंडीशन को याद करना पड़ेगा, ठीक है। ये हमारी खरीफ क्रॉप होती है, इसको ग्रो करने में 6 से 8 महीने लग जाते हैं। मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर, that is jute. Jute हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि इसको इंडिया का गोल्डन फाइबर कहा जाता है और ये इंडिया में हाई टेम्परेचर पर ही ग्रो करता है, इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसको गोल्डन फाइबर कहा जाता है। हमारे इंडिया में नाइनटीन एटीज़, नाइनटीन नाइंटीज़ के टाइम पर जो किसान भाई लोग थे ये बड़ी डीमोटिवेटेड फील कर रहे थे, क्योंकि इनका मानना था हम साल भर मेहनत करते हैं और फिर कभी कोई बारिश आती है, सूखा पड़ जाता है, हमारी पूरी मेहनत खराब हो जाती है, बाढ़ के वजह से या किसी भी रीज़न की वजह से पूरी खराब हो जाती है, जिसकी वजह से कई सारे लोग एग्रीकल्चर सेक्टर को छोड़ भी रहे थे। तो सरकार ने क्या किया था, कुछ कुछ कदम उठाए थे सो that वो क्या कर सके, किसान भाई लोगों को, फार्मर्स को मोटिवेट कर सके, उनको बोल सके कि नहीं भाई आप लोग अपनी फार्मिंग को कंटिन्यू रखो। उसमें कौन कौन से कदम उठाए गए थे? नंबर 1 था फसल बीमा, क्रॉप इंश्योरेंस। जो किसान थे उनको क्रॉप इंश्योरेंस प्रोवाइड करना शुरू किया गया था कि अगर आपकी जो क्रॉप है वो, अ, किसी बाढ़ की वजह से या ब्ल-, फ्लड्स की वजह से, सूखे की वजह से खराब होती है तो हम आपको क्या करेंगे, कंपेंसेशन थोड़ा बहुत अमाउंट दे देंगे उस क्रॉप के बदले में। दूसरा क्या किया गया था, ग्रामीण बैंक्स को स्टैब्लिश किया गया था। रूरल इंडिया में जाकर कोऑपरेटिव सोसाइटीज और बैंक्स को स्टैब्लिश किया जा सक-, किया गया था सो that rural India के लोग क्या कर सके, लोन को ले सकें इन लोगों से, बैंक से, at a very cheap interest rate.
तीसरी चीज़, किसान क्रेडिट कार्ड, PAIS, ये अलग अलग स्कीम्स को स्टार्ट किया गया था। Kisan credit card, personal accident insurance scheme. Kisan credit card में बेसिकली क्या होता है, किसान भाई लोगों को कुछ पैसे भेजे जाते थे जब उनको ज़रूरत होती थी, या कुछ कुछ टाइम ऐसा आता था जब उनको प्रॉपर पैसे उनके अकाउंट में दो हज़ार तीन हज़ार रुपये ट्रांसफर किए जाते थे। आज के टाइम पर भी होता है। मिनिमम सपोर्ट प्राइस की शुरुआत की गई थी। मिनिमम सपोर्ट प्राइस का सिंपल मतलब होता था जो सरकार होती थी ये किसानों से क्या करती थी, फसल को, इनकी फसल को, फूड ग्रेन्स को खरीदती थी। तो जिस मिनिमम प्राइस पे ये सरकार इन लोगों से खरीदती थी वो कहलाती थी एमएसपी, मिनिमम सपोर्ट प्राइस। और इस प्राइस से कम पर कोई और किसानों से उनका सामान नहीं खरीद सकता। जैसे सपोज करो सरकार ने बोल दिया कि हम चावल खरीदेंगे एट टेन रुपीज़ पर के जी, तो ये टेन रुपीज़ पर के जी हमारी एमएसपी कहलाती थी, मिनिमम सपोर्ट प्राइस कहलाती थी, ठीक है। और साथ ही साथ क्या किया गया था, वेदर बुलेटिन को स्टार्ट किया गया था, न्यूज़ प्रोग्राम्स को स्टार्ट किया गया था, सो that हम किसान भाई लोगों तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंचा सके पहले से कि आज बारिश होने का मौसम है, आज ज़्यादा धूप निकलेगी। इन सभी चीज़ों को स्टेप लिए गए थे सो that किसानों को थोड़ी सी सिक्योरिटी प्रोवाइड की जा सके। मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर, दैट इज हमारा आता है food security. Food security basically एक ऐसी सिचुएशन होती है जहां पर हम देखते हैं कि कितना फूड अवेलेबल है और कितने लोगों तक ये फूड पहुंच रहा है, लोग उसको अफोर्ड कर पा रहे हैं। अगर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच रहा है, सब तक पहुंच रहा है, तो हम बोलते हैं फूड सिक्योरिटी है, और अगर नहीं पहुंच रहा है तो हम बोलते हैं फूड सिक्योरिटी नहीं है। यानी food security basically is a measure of availability of food and a person's ability to find, to afford and access it. Basically एक ये बेसिकली एक तरीका है जिसमें हम चेक करते हैं कहाँ पर कितना फूड अवेलेबल है और कितना लोग उसको अफोर्ड और एक्सेस कर पा रहे हैं। ये हमारा फूड सिक्योरिटी का सिंपल कॉन्सेप्ट होता है। फूड सिक्योरिटी बनाए रखने के लिए हमारे इंडिया में क्या किया गया है, हमारे इंडिया में जो नेशनल फूड सिक्योरिटी सिस्टम है उसमें दो कंपोनेंट्स बनाए गए हैं। पहला होता है बफर स्टॉक, दूसरा होता है पीडीएस, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। पीडीएस हमारा इंपॉर्टेंट है। पीडीएस बेसिकली वर्ड में दिख रहा है पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, जो चीज़ों को पब्लिक में डिस्ट्रीब्यूट करती है। पीडीएस प्रोग्राम में क्या किया जाता है, जो एसेंशियल चीज़ें होती हैं उसको पब्लिक तक पहुंचाया जाता है बहुत ही चीप रेट्स पर। जैसे कि जो एसेंशियल फूड ग्रेन्स हैं या और भी जो एसेंशियल चीज़ें हैं उनको पब्लिक तक पहुंचाया जाएगा जिनको इसकी ज़रूरत है, बहुत ही सस्ते सस्ते रेट पर। और सरकार के पास ये सामान को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए चीज़ें आती कहाँ से हैं, तो इसका काम होता है किसका, एफसीआई का, फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया। यानी फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया क्या करती है, किसान भाई लोगों से क्या करती है, सामान को लेती है, उसको स्टोर करती है और उसके बाद पीडीएस की मदद से उस सामान को डिस्ट्रीब्यूट कर देती है। तो इसका सिंपल है, एफसीआई क्या कर रही है, एफसीआई सामान को खरीद रही है और पीडीएस क्या कर रही है, उस वो जो सामान खरीदा है सरकार ने उसको उन लोगों तक पहुंचा रही है जिन लोगों को जरूरत है at a very cheap rates, ठीक है। तो जो एफसीआई होती है ये किस प्राइस पे लेती है, मैंने पहले ही बता दिया था, सरकार किस प्राइस पर, सरकार जिस प्राइस पर सामान लेती है किसानों से उसको बोला जाता है एमएसपी। अब आज के टाइम पर बोला जाता है कि अगर हर एक एरिया को, हर एक डिस्ट्रिक्ट को, हर एक ब्लॉक को सेल्फ सफिशिएंट बनना है फूड के मामले में, यानी कि ऐसा बनना है कि उसे किसी और पर निर्भर ना करना पड़े, तो क्या क्या स्टेप्स उनको लेने पड़ेंगे। सिंपल है, अगर आप चाहते हो आपके एरियाज में प्रॉपर फूड ग्रेन्स प्रोड्यूस हो, आपको किसी और पर डिपेंड ना होना हो, तो किसान भाई लोगों को मोटिवेट करना पड़ेगा, उनको सिक्योरिटी देनी पड़ेगी। उनको सिक्योरिटी कैसे दे सकते हैं हम, उनके लिए हम प्रॉपर अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करें, ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम अच्छा प्रोवाइड करें। जैसे कई सारे किसान लोग ज़्यादा चीज़ें इसलिए प्रोड्यूस नहीं करते क्योंकि उनके पास स्टोरेज करने के लिए स्पेस ही नहीं होता। तो अगर हम रूरल, रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर पर वर्क करें, उनको कोल्ड स्टोरेज प्रोवाइड करें, लोन्स प्रोवाइड करें, नई नई टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करें, तो हम क्या कर सकते हैं, एक एरियाज को इतना डेवलप्ड बना सकते हैं कि वो फूड ग्रेन्स के मामले में सेल्फ सफिशिएंट हो जाए, उसको किसी और पर डिपेंड करने की ज़रूरत ना पड़े। इसीलिए ये चीज़ बोली जाती है कि अगर हम चाहते हैं इंडिया में फूड सिक्योरिटी हो तो उसके लिए हमको इन फार्मर्स को भी सिक्योरिटी देनी पड़ेगी, क्योंकि अगर ये फार्मर्स सिक्योर फील नहीं करेंगे तो देश सिक्योर हो ही नहीं सकता, देश की जो फूड डिमांड्स है वो कभी सेटिस्फाई हो ही नहीं सकते। I hope so ये चैप्टर भी आपको समझ आया होगा। ये चैप्टर का भी यहाँ पे दी एंड होता है। बहुत जल्दी जल्दी चैप्टर हो रहा है, लेकिन मुझे लगता है समझ में आ रहा होगा। अगर आ रहा है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताकर जाना। अभी मूव ऑन करते हैं हमारे नेक्स्ट चैप्टर पे, जो होगा हमारा फिफ्थ चैप्टर। स्टार्ट करते हैं हमारे chapter mineral and energy resources को। One of the most demanded chapter था, इसके नोट्स आप लोगों को नहीं मिल पा रहे थे तो मैंने इसके नोट्स को डिस्क्रिप्शन में लिंक कर दिया, आप वहां से डायरेक्ट नोट्स पर ही पहुंच जाओगे, ठीक है। तो मिनरल्स बेसिकली क्या होते हैं, ये वो नेचुरली अकरिंग चीज़ें होती हैं जो अर्थ क्रस्ट में पाई जाती हैं। मिनरल से हमको ओर मिलती है, ओर से फिर हमको मेटल मिलता है, लेकिन मुझे मेटलर्जी नहीं पढ़ाना है आपका साइंस का, तो मैं इसी पे स्टिक करता हूँ, ठीक है। तो मिनरल्स बेसिकली क्या होते हैं, ये वो नेचुरली अकरिंग सब्सटेंस होते हैं जो अर्थ की क्रस्ट में पाए जाते हैं। तीन तरीके से मिनरल्स पाए जाते हैं, वैसे तो बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन जो मेन मेन तरीके हैं उनके बारे में हम देख लेते हैं। पहला होता है मिनरल्स को पाया जाता है जो कई सारे आपने रॉक्स देखे होंगे, चट्टान देखे होंगे, जिनके अंदर क्या आ जाते हैं, क्रैक्स आ जाते हैं, जिनके ज्वाइंट्स होते हैं, जिनके बीच बीच में, इन सभी क्रैक्स के अंदर मिनरल्स पाए जाते हैं। बेसिकली जो आइजनस और मेटामॉर्फिक रॉक्स होते हैं, इनके अंदर जो क्रैक्स होते हैं, जो भी ज्वाइंट्स होते हैं, इनके अंदर क्या होता है, इनके अंदर मिनरल्स पाए जाते हैं। जो छोटे छोटे क्रैक्स होते हैं, सपोज करो ये इतनी बड़ी रॉक है उसमें कितना सा क्रैक है, तो उसको हम क्या बोल देते हैं, उसको हम वीन्स बोलते हैं। और अगर कोई बहुत बड़ा क्रैक है, इसका मतलब बहुत ज़्यादा मिनरल हमको मिलेगा, तो उसको हम आयोट्स बोल देते हैं, ठीक है। जिंक, कॉपर, आयरन, इन सभी चीज़ों को हम कहाँ पाते हैं, इन, इनके अंदर पाते हैं, इन क्रैक्स के अंदर पाते हैं। दूसरा जो तरीका होता है वो पाया जाता है सेडिमेंट्री रॉक्स में। सेडिमेंट्री रॉक्स में आपको मिनरल्स पता है कैसे मिलते हैं, बेसिकली सेडिमेंट्री रॉक्स पता है कैसे बनती है, दोनों ही चीज़ मैं बता देता हूँ। सेडिमेंट्री रॉक्स बनती है जब क्या होता है, छोटे छोटे फाइन फाइन पार्टिकल्स क्या होते हैं, आपस में एक्यूमुलेट होकर साथ में आकर डिपॉजिट हो जाते हैं, और जब ये डिपॉजिट होते हैं तो इन्हीं के साथ में आकर जो मिनरल्स होते हैं वो भी डिपॉजिट हो जाते हैं, और इसी तरीके से आपको सेडिमेंट्री रॉक से मिनरल मिलता है। तो सेडिमेंट्री रॉक में मिनरल मिलते हैं due to the deposition of due to the deposition in the rocks. Simple, it's as simple as that. क्या हो गया, जैसे ये रॉक बनी, इसी के साथ साथ डिपॉजिट होते होते ये मिनरल्स भी बन जाते हैं, जैसे कि जिप्सम है, पोटेश सॉल्ट है, कोल है, ये सभी चीजें यहीं से मिलती है। तीसरा होता है मिनरल्स को पाया जाता है from the decomposition of the surface rocks. Basically ये जो तरीका है, ये तरीका केमिस्ट्री वाला है ओवरऑल। वैसे तो ये सभी तरीके ही केमिस्ट्री वाले हैं, ये चीज़ मैं बस आपको बता रहा हूँ क्योंकि आपके सिलेबस में, मैं चाहता तो इसको बहुत लंबा ले जाता, लेकिन लंबा ले जाने की जरूरत है नहीं। ये चीज़ तो आप एज it is ही पढ़ लेना, ये चीज़ एज it is ही याद कर लेना, ठीक है। मिनरल्स को आप पा सकते हो फ्रॉम द सरफेस रॉक्स। कैसे, बेसिकली क्या किया जाता है, सरफेस रॉक्स के डिकम्पोजिशन से हमको जो भी चीज़ें मिलती हैं उसमें से हम वेस्ट पार्टिकल्स को हटा देते हैं और उसके बाद हमको जो मिलता है वो हमारा मिनरल होता है। सिंपल है, इस तरीके से भी हम मिनरल को ऑब्टेन करते हैं। एक और तरीका होता है मिनरल्स को ऑब्टेन करने का, वो होता है जो पहाड़ी एरियाज होते हैं या जो फ्लोर्स होते हैं, सेंट्स वैली फ्लोर्स होते हैं, वैली फ्लोर्स यानी कि ऐसे ढलान वाले जो फ्लोर्स होते हैं, वहाँ से भी हमको कई सारे मिनरल्स पाए जाते हैं। जैसे मिनरल्स पाए जाते हैं जैसे कि गोल्ड, सिल्वर है, ये जनरली उन्हीं एरियाज से पाया जाता है। एक और तरीका है मिनरल अकर करता है ओशन वाटर में, ये जो बड़े बड़े हिंद महासागर हैं, इनकी जो पानी है, इनके पानी के अंदर भी क्या होता है, आपको मिनरल्स मिल सकता है in the form of common salt. Common salt तो सबसे सिंपल है ना यार, नमक कहाँ से मिल रहा है तुमको? समुद्र के पानी से ही तो मिल रहा है। तो नमक क्या है हमारा? NaCl हमारा एक मिनरल ही तो है। तो ये पांच तरीके होते हैं जिस तरीके से मिनरल ऑब्टेन हो रहा है। अगर आपको ये चीज़ नहीं समझ में आई है तो I am again telling you, Telegram पर मैसेज करो, मैं आपके डाउट्स को क्लियर कर दूंगा, ठीक है, कोई इशू नहीं होगा इसमें मुझे। मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। मिनरल्स कितने टाइप के होते हैं? बहुत टाइप के होते हैं, लेकिन मेन जो क्लासिफिकेशन हम करते हैं फेरस और नॉन फेरस। फेरस मिनरल्स वो हैं जिनके अंदर आयरन है और नॉन फेरस वो हैं जिनके अंदर आयरन नहीं है। तो फेरस मिनरल्स में सबसे पहला तो हमारा आयरन खुद ही आ जाता है, क्योंकि उसके अंदर तो सभी से ज़्यादा आयरन है। तो फेरस मिनरल्स बेसिकली वो होते हैं जिनके अंदर आयरन होता है। इसका सबसे सिंपल एग्जांपल आयरन ओर होती है। आयरन को क्या माना जाता है? ये बहुत ही बेसिक मटेरियल है और इसको बैकबोन माना जाता है इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट का। पेपर में एक पांच नंबर का क्वेश्चन डायरेक्ट आता है, वाई आयरन ओर या why iron industry is known as the backbone of industrial development. तो इसमें आपको कुछ नहीं बताना होता है, पांच आयरन के यूज बता दो कि आयरन के बिना कैसे ये जिंदगी नहीं चलेगी, दुनिया नहीं चलेगी, और तुम्हारा आंसर क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो आयरन भी बेसिकली दो टाइप का होता है, पहला होता है मैग्नेटाइट, दूसरा होता है हेमेटाइट। आयरन की दो और पाई जाती है, मैग्नेटाइट और हेमेटाइट और। सबसे अच्छी और कौन सी होती है? मैग्नेटाइट और होती है, जिसके अंदर ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट आयरन होता है, और दूसरी होती है हेमेटाइट और। हेमेटाइट और उतनी अच्छी नहीं होती है, लेकिन हमारी जो इंडस्ट्री में जनरली यूज होता है ये हेमेटाइट आयरन ही यूज होता है, ओके। अब जो मेजर आयरन ओर बेल्ट है हमारे इंडिया में वो है दुर्ग बस्तर में, बेलारी चित्रदुर्गा, महाराष्ट्र गोवा बेल्ट, उड़ीसा झारखंड बेल्ट। ये आपको मैप वर्क में मैंने करा रखा है, आयरन ओर माइंस मैंने आपको करा रखी है, तो आप वहां से जाकर इस चीज़ को कर सकते हो। फिर आता है हमारा नॉन फेरस मिनरल्स के बारे में हम बात करते हैं, जिनके अंदर आयरन नहीं होता है। तो उसके अंदर सबसे सिंपल एग्जाम्पल है, सबसे पहले आता है हमारा कॉपर। कॉपर के अंदर आयरन नहीं होता है, तुमको भी पता है, मुझे भी पता है। कॉपर क्या है, इसकी प्रॉपर्टी सिंपल है, मेलिएबल है, डक्टाइल है। साइंस का पेपर देकर आए हो, भूले तो नहीं होगे ये सभी चीज़ें। कॉपर मेलिएबल है, डक्टाइल है, good conductor of heat and electricity है, बस इतना ही कॉपर के बारे में हमको पढ़ना है। बॉक्साइट, बॉक्साइट क्या होती है? बॉक्साइट बेसिकली एक और होती है किसकी? एल्यूमिनियम की बॉक्साइट और होती है, जहां से हम क्या करते हैं, एल्यूमिनियम को ऑब्टेन करते हैं। ये सभी चीजें सिंपल सिंपल है, इसमें आपको आयरन ओर ही इंपॉर्टेंट थी। और इसके बाद इसमें जब कोल आएगा तो वो आपको इंपॉर्टेंट रहेगा, तीन टाइप का कोल का क्लासिफिकेशन। तो फेरस नॉन फेरस मिनरल्स में आपको खाली आयरन से मतलब है। उसके बाद आते हैं मेटेलिक मिनरल और non metallic mineral. Metallic minerals वो मिनरल्स होंगे जिनके अंदर मेटेलिक नेचर हो गया, मेटल पाया जाएगा। नॉन मेटेलिक मिनरल्स वो मिनरल्स होंगे जिनके अंदर मेटल नहीं पाया जाएगा या मेटेलिक नेचर नहीं पाया जाएगा। मैं साइंस में नहीं जाता हूँ, बहुत मुश्किल से मुझे पता है तुम लोगों ने रिकवरी की है साइंस के पेपर से, तो उस पर मुझे जाना ही नहीं है, डायरेक्ट डायरेक्ट मैं Geography ही पढ़ा देता हूँ, ठीक है। नॉन मेटेलिक मिनरल्स में सबसे पहले मीका आ जाता है, मीका सिंह नहीं, मीका आ जाता है। मीका बेसिकली जैसे आपकी जो पेपर की शीट्स होती है ना, इतनी लंबे लंबे, इतने पतले पतले, इसी शीट्स के रूप में मीका पाया जाता है। बहुत ही इस, इसको जनरली सबसे ज़्यादा कहाँ यूज़ किया जाता है बता सकते हो? इसको जनरली सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्रीज में। इसको तुम बेसिकली क्या कर सकते हो, इजीली पतली पतली शीट्स में स्प्लिट कर सकते हो। सपोज करो ये तुम्हारा मीका है, इमेजिनरी मीका, इसको तुम क्या कर सकते हो, इसको तुम स्प्लिट कर सकते हो, यानी कि अलग अलग कर सकते हो पतली पतली शीट्स में। और जो जिससे आप पतली पतली शीट्स बना सकते हो उससे फिर आप क्या कर सकते हो, इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री में कुछ भी बना सकते हो। इसीलिए इसको सबसे ज़्यादा यूज इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री में किया जाता है। एक आ जाता है हमारा रॉक मिनरल्स। रॉक मिनरल्स में लाइमस्टोन, लाइमस्टोन का फॉर्मूला C S C O three. इससे क्या बनता है, इससे तुम्हारी सीमेंट इंडस्ट्री में काम आता है। ये सभी चीज़ें साइंस में तुम लोग पढ़े हुए हो, ठीक है। अगर नहीं पढ़ी हुई है तो मैं बता दे रहा हूँ, लेकिन ये सारी चीज़ें आप लोग एक एक बार पढ़ चुके हो। मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, कंजर्वेशन ऑफ मिनरल्स। मैंने बता दिया यहाँ तक जहाँ तक हम आए हैं, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट तुम्हारा आयरन ओर था और कुछ भी नहीं था। कंजर्वेशन ऑफ मिनरल्स, मिनरल्स को कंजर्व करना क्यों जरूरी है? वेरी ऑब्वियस, किसी भी चीज़ को बचाना क्यों जरूरी है? क्योंकि वो खतरे में, सिंपल सी बात है ना। तो मिनरल्स को कंजर्व करना क्यों जरूरी है? क्योंकि मिनरल्स खतरे में है। मिनरल्स क्या है, लिमिटेड अमाउंट में पाए जाते हैं नेचर में। आयरन, ये सभी चीज़ें लिमिटेड अमाउंट में पाई जाती है और अगर इनको हमने सही से कंजर्व नहीं किया तो एक दिन ऐसा आएगा जब ये खत्म हो जाएंगे और हमारी फ्यूचर जनरेशन को प्रॉब्लम सफर करनी पड़ेगी। इसीलिए हमको मिनरल्स को कंजर्व करना जरूरी है, ठीक है। मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, एनर्जी रिसोर्स के हमको कहाँ कहाँ से एनर्जी मिलती है। दो टाइप माने जाते हैं, conventional resource, non conventional. Conventional resources में हम उन सभी की बात करते हैं जो पुराने तरीके थे, पुराने तरीकों से एनर्जी ऑब्टेन होती थी, उनके बारे में कन्वेंशनल सोर्स हो जाता है। और नॉन कन्वेंशनल में वो सभी आ जाते हैं जो आज के टाइम पर नए तरीके हैं, जैसे सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी, ये सभी क्या है, नए नए तरीके हैं, ठीक है। इंडिया में अगर तुम देखोगे तो इंडिया में जो पहले के टाइम पर बहुत ज़्यादा ये होता था, लकड़ी का इस्तेमाल होता था, काउ डंग जो उपले होते थे उनका इस्तेमाल होता था एनर्जी को प्रोड्यूस करने के लिए, लेकिन आज के टाइम पर ये नहीं होता है। क्यों? क्योंकि इससे बेसिकली क्या हुआ है, इससे इंडिया में जो फॉरेस्ट एरियाज हैं वो लगातार कम हो गए हैं, जिसकी वजह से इस एक्टिविटी को कंट्रोल किया गया है। लोगों को बोला गया कि आप लकड़ी का यूज़ मत करो भाई, फायरवुड का यूज़ मत करो, आप काउ डंग का इस्तेमाल मत करो, इससे बहुत दिक्कत हो रही है, एनवायरनमेंट को हानि पहुंच रही है। ओके, अब बात करते हैं वन बाय वन सारे सोर्सेज ऑफ एनर्जी पर। नंबर वन आता है हमारा कोल। कोल क्या है? कोल से हम एनर्जी को ऑब्टेन करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं, डोमेस्टिक नीड्स में भी कोल काम आता है, बहुत सारी जगहों पर कोल काम आता है। और कोल मिलकर बना होता है किससे? कोल बनता है कार्बन से। अब किस कोल में कितना कार्बन है उसके बेसिस पर हम तीन टाइप के कोल को क्लासिफाई करते हैं, lignite, bituminous and anthracite. Lignite जो कोल होता है ये सबसे खराब क्वालिटी वाला कोल होता है, क्यों? क्योंकि इसके अंदर सबसे कम कार्बन पाया जाता है। उसके बाद आता है bituminous coal. Bituminous coal basically lignite से अच्छा होता है, लेकिन सबसे अच्छा नहीं होता है। और हमारे इंडिया में जो जनरली हम कोल यूज़ करते हैं ये वो बिटुमिनस कोल ही होता है, यानी कि ये वो कोल होता है जिसको कमर्शियल पर्पस के लिए हम इस्तेमाल करते हैं, कमर्शियल पर्पस के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। और तीसरा होता है एंथ्रासाइट कोल। एंथ्रासाइट कोल सबसे तगड़ी क्वालिटी का कोल होता है क्योंकि इसके अंदर सबसे ज़्यादा कार्बन पाया जाता है। कोल बनता कैसे है, I hope so आप सबको पता होगा। कोल बनता तब है जब ये जो लिविंग प्लांट्स और एनिमल्स है जब ये मर जाते हैं और ये क्या, क्या होते हैं, इनको हम क्या कर देते हैं, इनको हम बरी कर देते हैं, गाड़ देते हैं ज़मीन के अंदर, और बड़े टाइम के बाद हाई टेम्परेचर की वजह से ये लोग क्या बन जाते हैं, कोल के एक तरीके से फॉर्म बन जाते हैं, ठीक है। तो तीन कोल होते हैं, लिग्नाइट, बिट्यूमिनस, एंथ्रासाइट। सबसे तगड़ा कोल एंथ्रासाइट कोल, सबसे ज्यादा यूज होने वाला कोल बिट्यूमिनस कोल, और सबसे खराब क्वालिटी वाला coal lignite coal. Very simple है। कोल क्या है, बल्कि मटेरियल है, और सिंपल सी इसको मैं पता है कि कोल को अगर तुम क्या करोगे, जलाओगे तो इसमें राख बन जाता है है ना। सिंपल सी बात है, कोल को जब तुम एक जगह से दूसरी जगह ले जाते हो तो कोल क्या बन जाता है, राख बन जाता है। तो सपोज करो इतना बड़ा कोल था, तुम कहीं और ले जाओगे तो वो राख में भी कन्वर्ट हो सकता है, क्योंकि रास्ते में लॉसेस भी होंगे। इसीलिए क्या किया जाता है, जनरली जो कोल फील्ड्स होती हैं उन्हीं के आसपास थर्मल माइंस या थर्मल फील्ड्स को भी बना दिया जाता है, सो that क्या कर, क्या, क्या हो सके, कोल को ज़्यादा लंबी दूरी तक कैरी ना करना पड़े, जिससे कोल का वेट ज़्यादा कम ना हो, ठीक है। मूव ऑन करते हैं पेट्रोलियम पर। पेट्रोलियम कैसे बनता है? पेट्रोलियम बनता होगा आप सबको पता है, अभी ये कैसे बनता है ये मुझे आप, आप लिंक में बताना, कमेंट सेक्शन में बताना, क्योंकि ये बहुत ही फुद्दू टॉपिक है। इस पर मैं अगर आऊँगा कि पेट्रोलियम कैसे बनता है तो यानी कि मैं टाइम वेस्ट कर रहा हूँ आप लोगों का, ठीक है। मूव ऑन करते हैं नेचुरल गैस पर, ठीक है। नेचुरल गैस बेसिकली क्या होती है, इसको हम एक सिंपली बोल देते हैं ऐसी गैस जो नेचुरल प्रोडक्ट से ऑब्टेन हो, ठीक है। ऐसी गैस जो नेचुरल प्रोडक्ट से ऑब्टेन हो उसको हम नेचुरल गैस बोल देते हैं। ये इसमें ये एनवायरनमेंट एनवायरनमेंट फ्रेंडली गैस होती है, क्यों? क्योंकि इसमें सी ओ टू कम रिलीज होती है और इसको हम सिर्फ as a source of energy use नहीं करते हैं, बाकी सब बाकी इंडस्ट्रीज में भी, जैसे पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्रीज में भी इसको यूज़ करते हैं। हमारे इंडिया में कई सारे ये जो हैं नेचुरल गैस के रिजर्व बनाए गए हैं, जैसे कि Hazira, Vijaipur, Jagdishpur cross country pipeline है। बेसिकली ये आपको याद नहीं करना है, मुझे पता है आप लोग टेंशन में आ गए हो कि इतना लंबा याद करना है, ये आपको याद नहीं करना है, ठीक है। मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट पे, इलेक्ट्रिसिटी पर। बेसिकली ये चैप्टर बहुत छोटा था, आप लोग बोल रहे थे इसीलिए मैं ये पढ़ा रहा हूँ, वरना इस चैप्टर बिल्कुल फुद्दू चीज़ है। अगर ये चैप्टर आपके पेपर में आता भी है तो अगर आपको नहीं भी आए ना तो दिमाग से बनाकर लिख देना, आपका आंसर सही चला जाएगा, ठीक है। इलेक्ट्रिसिटी बेसिकली इलेक्ट्रिसिटी दो टाइप से ऑब्टेन होती है, पहला होता है हाइड्रो, दूसरा होता है थर्मल। हाइड्रो यानी कि जब हम पानी से इलेक्ट्रिसिटी को ऑब्टेन करें तो वो हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी, थर्मल यानी कि जब हम हीट से ऑब्टेन करें जैसे कि कोल को जलाकर या पेट्रोलियम की मदद से, नेचुरल गैस की मदद से, तो वो हमारी थर्मल इलेक्ट्रिसिटी होगी, ठीक है। जब हम कोल से इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करेंगे तो ये हमारा पुराना तरीका है, तो ये हमारा कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी में आएगा। और जब हम कोई नए तरीके की इस्तेमाल करेंगे जैसे सोलर एनर्जी, तो ये हमारा क्या है, नया तरीका है, तो ये नॉन कन्वेंशनल में आएगा। अब हम बात करते हैं नॉन कन्वेंशनल यानी आज के टाइम पर जो मॉडर्न तरीके एनर्जी को यूज़ करने के लिए। अगर मैं बोलूँ कि हमको इन मॉडर्न तरीकों की क्यों ज़रूरत है, या ये जो non conventional source of energy है जैसे कि सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी, इन पर इतना आज इंपॉर्टेंस देने की क्यों ज़रूरत है? सिंपल है, क्योंकि ये जो कोल है, पेट्रोलियम है, जो कन्वेंशनल में आते हैं, लिमिटेड है नेचर में, एक दिन ये खत्म हो जाएंगे, तो इनका भी तो हमको अल्टरनेटिव ढूंढना है जिससे फ्यूचर में प्रॉब्लम ना हो। इसीलिए आज के टाइम पर हम क्या कर रहे हैं, non conventional source of energy जैसे कि सोलर, विंड एनर्जी, इन सब चीज़ों पर फोकस कर रहे हैं, ठीक है। इसमें सबसे पहला आ जाता है न्यूक्लियर एनर्जी। न्यूक्लियर एनर्जी को डिटेल में आपको नहीं पढ़ना है, ये इलेवन ट्वेल्थ का कॉन्सेप्ट है, बस इतना पढ़ो। इसमें एक्चुअली बहुत ज़्यादा एनर्जी प्रोड्यूस होती है। कैसे? सिंपली हम क्या करते हैं, एटॉमिक स्ट्रक्चर को बदल देते हैं, simply altering the atomic structure. इससे क्या होता है, बहुत ज़्यादा हीट एनर्जी प्रोड्यूस होती है, आप एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते इतनी ज़्यादा होती है। जब इलेवन ट्वेल्व में आओगे तब आप समझोगे। तो ये जो एनर्जी होती है ये ऑब्टेन होती है when we alters the atomic structure, जब हम एटॉमिक स्ट्रक्चर को बदल देते हैं जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा हीट एनर्जी प्रोड्यूस होती है। और इसमें यूज़ होता है हमारा यूरेनियम, थोरियम, ये बहुत ही ज़्यादा यूज़ होता है इसमें।
और यूरेनियम, थोरियम हमारे इंडिया में, झारखंड, राजस्थान में बहुत ज़्यादा अवेलेबल भी है, ठीक है। मूव ऑन आते हैं, मूव ऑन करते हैं सोलर एनर्जी पे। सोलर एनर्जी आप सभी जानते हो, सोलर एनर्जी कैसे यूज होती है, फोटोवोल्टिक टेक्नोलॉजी से। फोटोवोल्टिक टेक्नोलॉजी में हम क्या करते हैं, सोलर एनर्जी को डायरेक्टली इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट करते हैं। ये जो इतने बड़े-बड़े आप सोलर पैनल देखते हो, ये क्या कर रहे हैं, फोटोवोल्टिक टेक्नोलॉजी से सूरज की किरणों को, सनलाइट को, सोलर एनर्जी को डायरेक्टली इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट कर रहे हैं। और इस सोलर एनर्जी का फायदा रूरल एरियाज में बहुत ज़्यादा हुआ है, क्योंकि वहाँ जहाँ पर कनेक्शंस नहीं पहुँच सकते थे, वायर नहीं पहुँच सकते थे, वहाँ पर अब वो लोग क्या कर रहे हैं, डायरेक्टली सोलर पैनल ले गए हैं और इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस कर रहे हैं। तीसरा आता है विंड पावर, जहाँ पर हम क्या करते हैं, विंड की स्पीड की मदद से, हवा की जहाँ पर तेज बहती हवाएं होती हैं, चलती हवाएं होती हैं, वहाँ पर हम विंड मिल लगाकर विंड की स्पीड की मदद से क्या करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करते हैं। आप सबने विंड मिल देखे होंगे, वो ऐसे ऐसे घूमते हैं जब, अ, जहाँ से हवा बहुत तेज चलती है, और जब वो ऐसे ऐसे घूमते हैं तो उसी की मदद से हम एनर्जी को प्रोड्यूस करते हैं। जैसे आपको, हम्म, हमारा कहाँ कहाँ मिल सकता है, मदुरई में मिल सकता है, तमिलनाडु में मिल सकता है। ओके, बायोगैस पर आ जाते हैं। बायोगैस बेसिकली नेचुरल गैस की तरह होती है। बायोगैस का सिंपल मतलब ऐसी बायोगैस बेसिकली आ जाता है तुम्हारी एक ऐसी गैस जो तुम्हारे बायोलॉजिकल चीज़ों से मिलकर बनी हो, जैसे तुम्हारे प्लांट्स हो गए, तुम्हारे जो छिलके हो जाते हैं सब्जी फलों के, इन सब छिलकों से मिलकर बनी जो बायोगैस होती है उसको हम बायो, इन सब छिलकों से, इन सब चीज़ों से मिलकर जो गैस बनती है उसको हम बायोगैस बोलते हैं। इनके लिए प्रॉपर बायोगैस प्लांट्स भी लगाए जाते हैं। इस गैस को गोबर गैस भी बोला जाता है। क्यों? क्योंकि ये जो गैस होती है बेसिकली इसमें सबसे इंपॉर्टेंट खास बात ये होती है, ये गैस एनवायरनमेंट फ्रेंडली है, इससे एनवायरनमेंट को कोई खास नुकसान नहीं पहुंचता है। तो बायोगैस या गोबर गैस कैसे प्रोड्यूस होती है? With the help of biological things, with the help of things which are environment friendly. फिर आता है हमारा टाइडल एनर्जी। टाइडल एनर्जी में हम क्या करते हैं, ये जो समुद्र की लहरें होती हैं इनकी एनर्जी का यूज करते हैं किस चीज़ के लिए, किस चीज़ के लिए, इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करने के लिए। बेसिकली हम क्या करते हैं, इन लहरों की एनर्जी की मदद से टरबाइन को मूव कराते हैं और इससे क्या होता है हमारा, इससे हमारी इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है। और लास्ट होता है जियो थर्मल एनर्जी। जियो का मतलब होता है अर्थ, थर्मल का मतलब हीट। हमारा अर्थ जो है वो अंदर से गर्म है, जितना आप अर्थ के अंदर जाओगे उतनी गर्माहट बढ़ती जाती है। तो हम लोग क्या करते हैं, इसी अर्थ की गर्माहट की मदद से, ये जो पृथ्वी के अंदर गर्मी है इतनी, इसी गर्मी की मदद से इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करते हैं। क्या होता है, इस गर्मी की मदद से नीचे से भाप निकल रही होती है और स्टीम निकल रही होती है, और इसी स्टीम की मदद से हम क्या करते हैं, टर्बाइन को मूव कराते हैं और इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करते हैं। ये चीज़ आपकी क्लियर होती है। मूव ऑन करते हैं इस चैप्टर के लास्ट टॉपिक में, that is conservation of energy resource. Energy के जो रिसोर्सेज हैं उनको कंजर्व करने की क्यों ज़रूरत है? I told you किसी भी चीज़ को बचाने की क्यों ज़रूरत है, क्योंकि वो खतरे में है। तो एनर्जी रिसोर्सेज को कंजर्व करने की क्यों ज़रूरत है? क्योंकि ये लिमिटेड है नेचर में, और अगर इनको सही तरीके से हमने यूज़ नहीं किया, मैनेज नहीं किया, तो पहली चीज़ तो ये सब तक पहुँचेंगे नहीं, और दूसरी चीज़ हमारी फ्यूचर जनरेशन को प्रॉब्लम होगी क्योंकि उनके लिए बचेंगे नहीं। तो यहाँ तो आपके इस चैप्टर का भी डी एंड होता है, सिर्फ दो चैप्टर बच रहे हैं। इस वीडियो को चलते रहो, देखते रहो। और एक और चीज़ कहूँगा, अभी कभी इस वीडियो को पॉज करो, जितने चैप्टर हुए उनको एक बार गो थ्रू करो, जो भी डाउट लगे कमेंट सेक्शन या स्पेशली टेलीग्राम पर मुझे बता दो, मैं आपके डाउट्स को क्लियर कर दूंगा एग्जाम के पहले पहले। मूव ऑन करते हैं हमारे नेक्स्ट चैप्टर पे, जिसका नाम है हमारा मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज। स्टार्ट करते हैं हमारे चैप्टर मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री को। बेसिकली मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में मैन्युफैक्चरिंग होता क्या है? मैन्युफैक्चरिंग एक ऐसी प्रोसेस है जहां पर हम एक लेस वैल्यूएबल प्रोडक्ट को मोर वैल्यूएबल प्रोडक्ट में कन्वर्ट करते हैं, या एक रॉ मटेरियल को फिनिश्ड प्रोडक्ट, कच्चे माल से पक्का माल बनाते हैं। जैसे कॉटन से क्लॉथ बना दिया, फर्नीचर बना दिया, वुड से, तो ये सभी चीज़ें क्या है, हम रॉ मटेरियल से फिनिश प्रोडक्ट बना रहे हैं। अब किसी भी देश में मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को इतनी इंपॉर्टेंस क्यों दी जाती है, उसके मेनली चार रीजन बन पाते हैं। पहला रीजन होता है कि एग्रीकल्चर में क्या होता है, एग्रीकल्चर में बहुत सारे लोग एग्रीकल्चर पर डिपेंड करते हैं किसी भी देश में एम्प्लॉयमेंट के लिए। तो जब वहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग आती है तो लोगों की एग्रीकल्चर से डिपेंडेंस कम हो जाती है। तो पहला रीजन क्या है, why manufacturing sector is important, क्योंकि ये एग्रीकल्चर से ओवर डिपेंडेंस हटा देता है लोगों की। दूसरा, मैन्युफैक्चरिंग जितनी ज़्यादा होगी उतनी ज़्यादा इंडस्ट्रीज फैक्ट्रीज ओपन होगी, जिसकी वजह से एम्प्लॉयमेंट क्रिएट होगा। तो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर क्या करता है, अनएम्प्लॉयमेंट और पॉवर्टी जैसी सिचुएशन को हटाने में हेल्प करता है। तीसरा जो है, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की वजह से क्या होता है, इंडस्ट्रीज बनती है, फैक्ट्रीज बनती हैं, जहाँ पर अलग अलग प्रकार के वर्कर्स आकर साथ में काम करते हैं, जिससे क्या होता है, जो अलग अलग रीजनल और सोशल डाइवर्सिटीज़ है वो इंटीग्रेट होते हैं, अलग अलग प्रकार के लोग साथ में काम करते हैं, साथ में एक साथ आते हैं। तो third is it helps in integrating the regional diversities. और चौथा होता है, जितनी ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग होगी उतनी ज़्यादा गुड्स बनेंगे, और जितना ज़्यादा सामान बनेगा उतना ही ज़्यादा सामान हमारे देश से दूसरे देश में जाएगा, जिससे हमारे फॉरेन रिलेशंस उतने ही ज़्यादा अच्छे होंगे। ये चार रीज़न है जो हमें बताते हैं कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर क्यों किसी भी देश में इंपॉर्टेंट है। हमारे इंडिया में जितनी भी इंडस्ट्रीज हैं उनको हमने कुछ कुछ अलग अलग पार्ट्स में क्लासीफाई कर रखा है, सो that हम उनके बारे में अच्छे से स्टडी कर सकें। बहुत सिंपल सिंपल है, मैं आपको ओरली बता देता हूँ, सिंपल समझ जाओगे। सबसे पहला होता है on the basis of raw material की कौन सा कच्चा माल यूज हो रहा है। अगर किसी इंडस्ट्री में वो रॉ मटेरियल्स यूज हो रहे हैं जो एग्रीकल्चर से मिलते हैं तो वो हो गई हमारी एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री। और अगर किसी इंडस्ट्री में वो रॉ मटेरियल्स यूज हो रहे हैं जो मिनरल्स हैं या किसी मिनरल से ऑब्टेन होते हैं तो वो हो गई हमारी कौन सी, वो हो जाती है हमारी मिनरल बेस्ड इंडस्ट्री। यानी कि जहाँ पर भी मेटेलिक चीज़ें बन रही है वो हमारी मिनरल बेस्ड है, और जहाँ पर भी एग्रीकल्चरल गुड्स बन रहे हैं वो हमारी एग्रो बेस्ड है। उसके बाद होता है on the basis of capital investment, कितना पैसा लगाया गया है। दो टाइप की इन्वेस्टमेंट होती है, पहला होता है स्मॉल स्केल इंडस्ट्री, दूसरा होता है large scale. Small scale industry वो इंडस्ट्रीज होती हैं जिनकी इन्वेस्टमेंट एक करोड़ से कम होती है, और लार्ज स्केल वो होती है जिनकी इन्वेस्टमेंट एक करोड़ से ज़्यादा होती है। उसके बाद आता है on the basis of ownership, मालिक कौन है। प्राइवेट इंडस्ट्रीज, सबसे पहले public sector industry. Public sector industries वो इंडस्ट्रीज होती है जिनकी मालिक सरकार होती है। प्राइवेट सेक्टर इंडस्ट्रीज वो इंडस्ट्रीज होती है जिनकी मालिक कोई इंडिविजुअल या ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल या कोई कंपनी होती है। ज्वाइंट सेक्टर इंडस्ट्री वर्ड ही बताता है ज्वाइंट, यानी कि इसमें क्या होता है, मालिक सरकार भी होती है और थोड़ी बहुत मालिक प्राइवेट वाले लोग भी होते हैं, प्राइवेट कंपनीज या प्राइवेट लोग भी होते हैं। चौथा जो होता है वो होता है कोऑपरेटिव सेक्टर इंडस्ट्रीज। यहाँ पर जो मालिक होता है वो कोई एक नहीं होता है, यहाँ पर बहुत सारे मालिक होते हैं, यहाँ तक कि सप्लायर्स, प्रोड्यूसर्स, ये सब मालिक होते हैं। जैसे अमूल कंपनी है तो अमूल हमारा कोऑपरेटिव सेक्टर इंडस्ट्री है। क्यों? क्योंकि अमूल का मालिक कोई एक बंदा नहीं होगा। मैं वैसा मालिक नहीं बोल रहा हूँ कि जो अमूल को कंट्रोल कर रहा है, बहुत सारे मालिक होंगे। क्यों? क्योंकि अमूल इंडस्ट्री जिनसे दूध ले रहे हैं वो भी इसके एक तरीके से मालिक कहलाएंगे। अमूल इंडस्ट्री जहां तक अपना सामान पहुंचा रही है वो भी इसके मालिक कहलाएंगे। तो जो कोऑपरेटिव सेक्टर इंडस्ट्री में वो इंडस्ट्रीज आती हैं जहां पर सप्लायर, प्रोड्यूसर्स, ये लोग सब मिलकर मालिक होते हैं। इसका क्लियर एग्जाम्पल है हमारे इंडिया में अमूल। चौथा होता है हैवी और लाइट के बेसिस में। हैवी इंडस्ट्रीज वो इंडस्ट्रीज होती हैं जहां पर हैवी रॉ मटेरियल यूज होता है, और लाइट इंडस्ट्रीज वो इंडस्ट्रीज होते हैं जहां पर लाइट रॉ मटेरियल्स यूज होते हैं। यानी कि जो कच्चा माल है अगर वो हल्का है तो लाइट इंडस्ट्री और भारी है तो हैवी इंडस्ट्री। ये सिंपल क्लासिफिकेशन होता है। अब सिंपल सोचो, तुमको अपना घर लेने जाना है, तुम अपना घर कहाँ पर लोगे जहाँ पर तुमको सारी फैसिलिटीज अच्छी मिले। उसी तरीके से एक इंडस्ट्री वाला जो होता है वो भी अपनी इंडस्ट्री ऐसी जगह लगाता है जहाँ पर उसको सारी सुविधाएं अच्छी से अच्छी मिले और सस्ते से सस्ते रेट पर मिले। यानी कि एक इंडस्ट्री अपनी जगह, अपनी लोकेशन ऐसी जगह लगाती है जहाँ पर उसको चीप लेबर मिले, चीप बेसिक फैसिलिटीज़ मिले, जैसे कि पानी, transportation, agri not agriculture, transportation, पानी, कम्युनिकेशन सर्विसेज, इलेक्ट्रिसिटी, ये सब चीज़ें चीप रेट पे मिले और अच्छी अच्छी मिले। तो इलेक्ट्रिसिटी एक अच्छी लोकेशन क्या कहलाएगी? वही कहलाएगी जहाँ पर उसको सारी फैसिलिटीज़ चीप रेट पर मिल जाए, जिससे उसका इन्वेस्टमेंट कम रहे और उसको बाद में प्रॉफिट ज़्यादा से ज़्यादा हो पाए। कई सारी जो हमारे इंडिया में स्टेट्स हैं, सिटीज़ हैं, उन्होंने क्या कर रखा है, कुछ कुछ स्पेशल फीचर्स दे रखे हैं, कुछ कुछ स्पेशल तरीके के कदम उठा रखे हैं, जिससे वो क्या कर सकें, अलग अलग कंपनीज को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सके और बोल सके कि हमारे एरिया में आओ, इंडस्ट्रीज लगाओ, फैक्ट्रीज लगाओ। ये सब जो बेनिफिट्स ये जो सिटीज़ देती हैं, स्टेट्स देते हैं, इन बेनिफिट्स का फ़ायदा उठाने के लिए कई सारी कंपनीज क्या करती हैं, आपस में एक साथ हाथ मिला लेती हैं और उस जगह चली जाती हैं जहाँ पर उनको बेनिफिट्स मिल रहे होते हैं। और इस तरीके से जब क्या होता है, कोई भी कंपनी आपस में आसपास लगी हुई होती है, फैक्ट्रीज आपस में लगी हुई होती हैं, तो इस तरीके की इकॉनमी को हम एग्लोमरेशन इकॉनमी बोलते हैं। एग्लोमरेशन इकॉनमी में बेसिकली क्या होता है, कई सारी कंपनीज एक साथ आती हैं किसी भी जगह पे जो उनको बेनिफिट मिल रहे हैं उनका बेनिफिट लेने के लिए। It's as simple as that, ठीक है। इसको डायरेक्टली आप याद कर लो, थ्योरेटिकल पोर्शन है। उसके बाद हम इंडस्ट्रीज के बारे में बात करते हैं वन बाय वन। बहुत सारी इंडस्ट्रीज आपकी कट गई हैं, बहुत अच्छा है। आयरन इंडस्ट्री नहीं है, कॉटन इंडस्ट्री नहीं है, शुगर नहीं है, तो कुछ कुछ यही सारी इंडस्ट्रीज है। एल्यूमिनियम स्मेल्टिंग क्या होता है? एल्यूमिनियम जो है वो बॉक्साइट से ऑब्टेन होता है। एल्यूमिनियम क्या है? लाइट है, गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है, हीट है, मेलिएबल है। केमिकल इंडस्ट्रीज, केमिकल इंडस्ट्रीज में क्या होता है, ऑर्गेनिक केमिकल्स को प्रोड्यूस किया जाता है। सीमेंट इंडस्ट्रीज, सीमेंट इंडस्ट्रीज में लाइमस्टोन CaCO3 को यूज किया जाता है और ये हमारी एक हैवी इंडस्ट्री में आ जाती है। और हमारे इंडिया का पहला सीमेंट प्लांट 1804 में आया था। इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी वाली इंडस्ट्रीज, यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें जनरेट होती हैं और इंडिया की इलेक्ट्रॉनिक कैपिटल किसको कहा जाता है, बैंगलोर को कहा जाता है। यही आपका पूरा इंडस्ट्रीज का सारे, इसके अलावा पूरे इंडस्ट्रीज में ऐसा कुछ भी नहीं है जो आप मिस कर जाओगे। तो इस स्लाइड को देख लो, आपके पूरे इंडस्ट्रीज तैयार हो जाते हैं। मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर, that is industrial pollution. Industrial pollution, industry की वजह से चार टाइप का पॉल्यूशन मेनली होता है, air, water, thermal and noise. Air pollution होता है इंडस्ट्रीज से जो बहुत सारी गैसेस निकल रहे होते हैं ना, CO2, SO2, इन सब की वजह से एयर पॉल्यूट होती है। वाटर पॉल्यूशन होता है जब जो इंडस्ट्री वाले ये जो पानी छोड़ते हैं, वेस्ट वाटर या हॉट वाटर, इसकी वजह से ये पानी कभी रिवर में जाता है, पॉन्ड्स में जाता है, जिसकी वजह से वाटर पॉल्यूशन होता है। तीसरा होता है thermal thermal pollution. Thermal pollution भी सिमिलर वाटर पॉल्यूशन की तरह ही होता है। इसमें क्या होता है कि जो वो फैक्ट्रीज होती हैं जो जनरली गर्म पानी का यूज़ करते हैं, ये अपने गर्म पानी को छोड़ती हैं जो रिवर्स और पॉन्ड्स में जाता है, जिसकी वजह से पानी की क्वालिटी खराब होती है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, थर्मल पॉल्यूशन में, थर्मल पॉल्यूशन में हीट इंडस्ट्रीज जनरली यहाँ पर हीट का इस्तेमाल हो रहा है, उनकी वजह से पॉल्यूशन हो रहा है। चौथा होता है नॉइस पॉल्यूशन। जनरली अब माइनिंग, माइनिंग फैक्ट्रीज, इंडस्ट्रीज, यहाँ से बहुत सारा नॉइस प्रोड्यूस होता है, जिसकी वजह से जो वातावरण होता है उसमें नॉइस पॉल्यूशन फैलता है। अब बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, that is environmental degradation. Environmental degradation basically होता क्या है, एनवायरनमेंट की क्वालिटी खराब होना। डिग्रेडेशन का मतलब क्वालिटी खराब होना, तो एनवायरनमेंट डिग्रेडेशन का मतलब एनवायरनमेंट की क्वालिटी का खराब होना। और एनवायरनमेंट की क्वालिटी कब खराब होगी? जब या तो सॉइल की फर्टिलिटी कम हो जाएगी, या जब पानी के जो लेवल्स हैं पानी की कमी हो जाएगी, पानी का जो लेवल है ग्राउंड वाटर में वो खराब हो जाएगा। इस तरीके से क्या हो सकता है मेनली, इस तरीके से मेनली एनवायरनमेंट डिग्रेड हो सकता है। तो एनवायरनमेंट को बचाने के क्या तरीके हैं? बेसिकली तीन तरीके हैं, तीनों तरीके आपस में बहुत सिमिलर हैं। एक एक करके तीनों तरीके के बारे में बात कर लेते हैं। तीनों तरीके हैं वो आपस में बहुत सिमिलर हैं। पहला जो तरीका होता है कि पानी का कम से कम यूज़ करें और जो भी पानी को यूज़ कर रहे हैं उसको हम क्या करें, बार बार रिसाइकिल करें, रीप्रोसेस करें, जिससे हम पानी को और भी अच्छे तरीके से यूज़ कर सकें और कम से कम पानी को वेस्ट कर सकें। तो पहला सिंपल है minimising use of water for processing by reusing and recycling it in more than two stages. दूसरा होता है पानी जो हमको मिल रहा है उसको वाटर हार्वेस्टिंग करें। जो पानी हमको रेन वाटर से मिलता है, जो हमने वाटर रिसोर्सेज चैप्टर में भी देखा था, उसको हम क्या करें, उसको हम कंजर्व करें फॉर our future needs. और तीसरा जो तरीका होता है ये होता है इंडस्ट्रीज से रिलेटेड, कि इंडस्ट्रीज जो पानी छोड़ती हैं, जो हॉट वाटर छोड़ती हैं या जो, जो भी पानी के साथ गंदगी छोड़ती हैं, उसको बार बार रिसाइकिल करें अलग अलग स्टेप्स में, सो that क्या किया जा सके, उस पानी का ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ किया जा सके और वाटर पॉल्यूशन कम से कम हो। इसको वो तीन तरीके से कर सकते हैं, अलग अलग टेक्नोलॉजी की मदद से, स्क्रीनिंग की मदद से, ग्राइंडिंग की मदद से, सेडिमेंटेशन की मदद से। बार बार उसको रिसाइकिल करें। उनके पास तो प्रॉपर टेक्नोलॉजी भी होती है इंडस्ट्रीज वालों के पास, तो वो बार बार उसको क्या करें, पानी को रिसाइकिल करें, रीयूज़ करें और बाद में जब बिल्कुल एंड प्रोडक्ट हो कि अब उस पानी का कुछ नहीं हो सकता, तब जाकर उसको फिर बाहर बाहर बहा दें, सो that उस पानी को कम से कम पॉल्यूशन हो, कम से कम एनवायरनमेंट को प्रॉब्लम पहुंचे। तो ये तो मेनली तीन तरीके होते थे जिसके नोट्स भी आपको मैं ऑलरेडी प्रोवाइड कर चुका हूँ इस चैप्टर के भी, तो उन नोट्स को भी आप देख लेना, वो नोट्स बहुत हेल्पफुल रहेंगे इस चैप्टर के लिए भी। अभी मूव ऑन करते हैं हमारे लास्ट चैप्टर की तरफ, that is the life lines of national economy. I hope so आप अभी तक इस वीडियो में बने हुए होंगे, और बने हुए हो तो अगेन वही चीज़ करो, वीडियो को पॉज करो, चैप्टर को रिवाइज करो, कोई डाउट हो मुझे टेलीग्राम पे मैसेज करो। That's it. The last topic is the life lines of the national economy. एक देश की जो ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है उसी को उस देश की लाइफ लाइन कहा जाता है, उसी को उस देश की लाइफ लाइन बोला जाता है। तो हमारे देश में जो ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है उसको हम तीन पार्ट्स में क्लासीफाई करते हैं। पहला ज़मीन से जुड़ा हुआ, दूसरा एयर से जुड़ा हुआ, तीसरा पानी से जुड़ा हुआ। वन बाय वन हम तीनों को स्टार्ट करते हैं। ज़मीन से जुड़ा हुआ सबसे पहला आ जाता है हमारा रोडवेज। रोडवेज जो है हमारे इंडिया में बहुत ही तगड़ा नेटवर्क बन रखा है रोडवेज का, और रोडवेज को हमेशा प्रेफर किया जाता है इंडिया में किसी भी और मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट के कंपैरिजन में, स्पेशली जो रेलवेज है उसके कंपैरिजन में तो रोडवेज को ही ज़्यादा प्रेफर किया जाता है। क्या रीजन है कि हम रोडवेज को प्रेफर करते हैं, देख लेते हैं इस वीडियो में छोटे। तो समझते हैं रोडवेज को क्यों प्रेफर किया जाता है। नंबर वन चीज़ तो रोडवेज को इसलिए प्रेफर किया जाता है क्योंकि किसी और मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट के कंपैरिजन में, स्पेशली रेलवेज के कंपैरिजन में, इसका जो कंस्ट्रक्शन कॉस्ट होता है वो बहुत कम होता है। साथ ही साथ तुम रोड्स को कहीं पर भी बना सकते हो, ऊंची नीची रोड्स भी बन सकती हैं, कभी रेलवेज ऊंचा नीचा नहीं बन सकता। कभी देखा है ऐसा रेलवे होता हुआ रेलवे ट्रैक नहीं, लेकिन रोड्स ऐसी बन सकती हैं ऊपर नीचे होते हुए। तो रोड्स को तुम किसी भी काइंड ऑफ टोपोग्राफी में तुम बना सकते हो। साथ ही साथ जो रोड्स जो होती हैं, रोड्स तुमको बहुत ही इकोनॉमिकल होती हैं छोटी छोटी दूरी के लिए। अगर सपोज करो तुमको दस बीस किलोमीटर जाना है तो ट्रेन से तुमको कॉस्ट ज़्यादा लगेगा सामान ले जाने में, लेकिन रोड से तुमको कम कॉस्ट लगता है। तो रोडवेज इसलिए भी प्रेफर की जाती है क्योंकि इकोनॉमिकल इकोनॉमिकल होती है।
शॉर्ट डिस्टेंसेस पे। साथ ही साथ रोडवेज तुमको door to door service provide कर सकती है। तुम अपनी फैक्ट्री से एग्जैक्ट किसी और की फैक्ट्री तक रोड्स की मदद से जा सकते हो, ट्रेन की मदद से तुम स्टेशन टू स्टेशन ही जा सकते हो। साथ ही साथ रोड ट्रांसपोर्ट क्या करती है, बाकी जितने भी मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्ट हैं जैसे कि समुद्र है, जो बंदरगाह होते हैं, एयरपोर्ट से, इनके बीच में भी लिंक का काम करती है। इसीलिए रोड्स का बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर रोड्स नहीं होंगी तो तुम एक किसी भी एयरपोर्ट से दूसरी जगह कैसे जाओगे, सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। तो रोड्स क्या करते हैं, एक लिंक का काम भी करते हैं अलग अलग जो मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट है जैसे कि एयरवेज, वाटरवेज, इनके बीच में। हमारे इंडिया में जो रोड्स हैं उनको अलग अलग पार्ट्स में क्लासीफाई किया गया है। सबसे पहला होता है हमारा golden quadrilateral super highway. Quadrilateral में चार साइड्स होती हैं, तो इसमें बेसिकली क्या किया जाता है, क्वाड्रिलेटरल की तरह चार सिटीज को आपस में जोड़ा जाता है। देश की चार मेगा सिटीज, स्मार्ट सिटीज को आपस में जोड़ा जाता है सो that उनके बीच का जो ट्रैवलिंग टाइम है उसको कम से कम किया जा सके। जैसे हमारे इंडिया में किया गया है दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई, मुंबई के बीच में, ठीक है। तो इसमें बेसिकली क्या, इसका मेन ऑब्जेक्टिव होता है क्या है, सो that इस ये जो टाइम लग रहा है आपको इन मेगा सिटीज जाने में उसको कम से कम किया जा सके। दूसरा होता है हमारे इंडिया में नेशनल हाईवेज। आप कभी भी अपने शहर से बाहर निकल के देख लो, आपको कहीं ना कहीं कोई हाईवे मिल ही जाएगा। तो वो हाईवे नेशनल हाईवे कहलाता है जो बेसिकली देश के अलग अलग स्टेट्स को आपस में लिंक कर रहा होता है और इसको मेंटेन किया जाता है सीपीडब्ल्यूडी के द्वारा, सेंट्रल पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट के द्वारा। हमारे इंडिया का सबसे लंबा हाईवे जो है वो आज के टाइम पर एन एच सेवन आप बोल सकते हो और उसी का नाम बदलकर एन एच चवालीस भी कर दिया गया है। ओके, मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट पर, that is state highways. State highways वो रोड्स होती हैं जो स्टेट्स के अलग अलग पार्ट्स को, स्टेट की अलग अलग जिलों को आपस में लिंक करती हैं। इसको मेंटेन करने का काम होता है पीडब्ल्यूडी के पास। उसके बाद होता है डिस्ट्रिक्ट रोड। डिस्ट्रिक्ट रोड क्या करते हैं, ये वो रोड्स होती हैं जो क्या करती हैं, डिस्ट्रिक्ट के अंदर, जिले के अंदर जो छोटी छोटी जगह है उनको आपस में लिंक करने का काम करती है। उसके बाद आता है अदर रोड्स। अदर रोड्स में वो बची खुची रोड्स जो विलेजेस की रोड्स हैं या जो किसी और छोटी मोटी जगह की रोड्स हैं, जो क्या करते हैं वहाँ की जो लोकल इंस्टीट्यूशन होते हैं वही लोग मैनेज करते हैं। जो सिक्स आता है that is border roads. Border roads specially army से रिलेटेड है, इसीलिए इसको कौन कंट्रोल करता है, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ही कंट्रोल करता है, मेंटेन करता है। इन रोड्स को बनाया जाता है सो that हम लोग जो आर्मी है वो उन एरियाज तक पहुंच सके जिन एरियाज तक नॉर्मल लोग नहीं जा सकते, सो that वो अच्छे से अच्छे तरीके से देश की सुरक्षा कर सके। सिंपल अगर मैं आपको अब समझाऊं क्लासिफिकेशन के बारे में तो सिंपल है, मुझे बोलना हूं तो मैं इसको सिंपल बोल सकता हूँ। नेशनल हाईवेज वो रोड्स हैं जो देश के अलग अलग स्टेट्स को आपस में लिंक कर रही हैं। स्टेट हाईवेज वो रोड्स हैं जो स्टेट के अलग अलग डिस्ट्रिक्ट को आपस में लिंक कर रहे हैं। डिस्ट्रिक्ट रोड वो रोड है जो डिस्ट्रिक्ट के अंदर छोटे छोटे विलेजेस, रूरल एरियाज को आपस में लिंक कर रहे हैं। और बॉर्डर रोड्स वो रोड्स हैं जो बॉर्डर के लिए, जो आर्मी के द्वारा यूज किए जाते हैं उन एरियाज में पहुंचने के लिए जहां तक कोई नॉर्मल सिटीजन नहीं जा सकता। गोल्डन क्वाड्रिलेटरल आप समझ गए थे। सिंपल करते हैं, मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, that is the railways. Railways को क्यों प्रेफर किया जाता है? रोडवेज को भी प्रेफर किया जाता है, रेलवेज को भी प्रेफर किया जाता है, लेकिन रोडवेज को ज़्यादा प्रेफर किया जाता है। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसीलिए पेपर में बहुत बार सिंपल ये सवाल पूछा जाता है कि रोडवेज को क्यों प्रेफर किया जाता है रेलवेज के ऊपर, तो वो चीज़ मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। रेलवेज जो होते हैं रेलवे जनरली हमें हेल्प करती है जब हमको बहुत ही लंबी दूरी पर जाना होता है, क्योंकि रेलवेज के दो फायदे होते हैं, आप अपने सामान को भी कैरी कर सकते हो और साथ ही साथ साइट सीइंग भी कर सकते हो, यानी कि नज़ारों का मज़ा भी ले सकते हो। सपोज करो आपको लंबी दूरी पर सामान ले जाना है तो आपका सामान आखिरी वाले डिब्बों में आ जाएगा, बाकी आप क्या कर सकते हो, ट्रेन में पैसेंजर्स को ले जा सकते हो और, और दो डबल बेनिफिट इससे कमा सकते हो, ट्रांसपोर्टेशन का भी और साइट सीइंग का भी। लेकिन जो रेलवेज का जो नेटवर्क है ये बहुत हद तक डिपेंड करता है कि जो एरिया है वहाँ पर ज़मीन कैसी है, क्योंकि रेलवेज उन्हीं जगह पर पाया जा सकता है जहाँ पर क्या हो, जहाँ पर जनरली प्लेन लैंड पाई जाते हो। अगर कहीं पर ऐसे माउंटेनियस एरियाज हैं तो वहाँ पर रेलवेज की लिंक को स्टैब्लिश करना बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है। हमारे नॉर्दर्न प्लेन में बहुत ही ज़्यादा रेलवेज़ की ग्रोथ अच्छी होती है, क्यों? क्योंकि नॉर्दर्न प्लेन में क्या है, जो लैंड है वो बहुत ही ज़्यादा प्लेन है, इतनी दिक्कत वाली नहीं है जिससे रेलवे लाइन्स ना बिछाई जा सके। लेकिन जो हिली एरियाज होते हैं वहाँ पर रेलवे का इस्तेमाल नहीं होता है, क्यों? क्योंकि वहाँ पर ज़मीन ही नहीं है रेलवे को बनाने के लिए, सिंपल सी बात, ठीक है। फिर आता है पाइपलाइंस। पाइपलाइंस हमारे इंडिया में नया अराइवल है, इंडिया के ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम में इसको हम जनरली यूज़ करते हैं ऑयल, वाटर, गैस को ट्रांसपोर्ट करने के लिए। हमारे इंडिया में तीन इंपॉर्टेंट पाइपलाइन के नेटवर्क हैं, upper Assam to Kanpur, Gujarat to Salaya to Jalandhar and Hazira to Jagdishpur. ये तीन हमारे इंडिया के इंपॉर्टेंट केस पाइपलाइन होता है। फिर आता है हमारा नेक्स्ट वाटरवेज। वाटरवेज क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि ये चीपेस्ट मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट माना जाता है और साथ ही साथ ये एक एनवायरमेंटली मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट माना जाता है। ये बहुत ही हेल्पफुल होता है जब आपको बहुत ज़्यादा लंबी दूरी पर बहुत बड़ी बड़ी चीज़ों को कैरी करना हो। जैसे इंडिया के कुछ नेशनल वाटरवेज हैं, Ganga, Ganga river between Allahabad to Haldia, Brahmaputra river between Sadiya and Dhubri. India में कई सारे मेजर पोर्ट्स भी हैं लाइक कंडला पोर्ट, टूटीकोरिन, चेन्नई, विशाखापट्टनम, बहुत सारे पोर्ट्स हैं। इसकी सिंपल मैप में ट्रिक होगी, आपको ऐसे बस ड्रॉ कर देना है, ठीक है। K double M N K T C V P H, ये आपकी सिंपल ट्रिक होती है मैप को याद करने की, K double M N K T C V P H, इसी ऑर्डर में आपके सारे मैप दिए रखे हैं सिलेबस में, ठीक है। मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट पे एयरवेज। एयरवेज जो है हमारे इंडिया में जो एयर ट्रांसपोर्ट है उसको नेशनलाइज किया गया था 1953 में। और जनरली आप देखोगे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में, यानी उन स्टेट्स में जहाँ पर बहुत फॉरेस्ट पाए जाते हैं, वहाँ जहाँ पर बहुत लंबी लंबी नदियाँ हैं, उन स्टेट्स में एयरवेज को बहुत प्रेफर किया जाता है। क्यों प्रेफर किया जाता है? क्योंकि वहाँ पर इतने फॉरेस्ट हैं, इतने लंबी लंबी नदियां हैं कि वहाँ पर रोडवेज या रेलवेज के नेटवर्क को सही से बिछा पाना बहुत मुश्किल है। इसीलिए उन एरियाज में हम क्या करते हैं, एयरवेज को बहुत ही ज़्यादा प्रेफर करते हैं। मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, that is the mass communication. Communication क्या होता है? जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ वन ऑन वन, तो मैं क्या कर रहा हूँ, अपना एक मैसेज तुम तक पहुंचा रहा हूँ, तो ये सिंपली कम्युनिकेशन होता है। कम्युनिकेशन इज अ प्रोसेस और conveying a message from one person to another. लेकिन सपोज करो अब अगर मैं यूट्यूब पर आकर बात कर रहा हूँ तो मैं अपनी बात बहुत सारे लोगों तक पहुंचा रहा हूँ, तो ऐसे में मैं क्या कर रहा हूँ, मास कम्युनिकेशन कर रहा हूँ। जब आप किसी एक पर्टिकुलर मैसेज को एक बहुत बड़ी ऑडियंस तक कन्वे, कन्वे करते हो, वो आपका मास कम्युनिकेशन है। जैसे आप रेडियो, टेलीविजन, मोबाइल फोन, इन सब चीज़ों की वजह से मास कम्युनिकेशन कर सकते हो। ये जो रात में आपकी टीवी पर न्यूज़ आती है, ये क्या है, एक मास कम्युनिकेशन का जरिया है। इंडिया जो है वो फीचर फिल्म्स बनाने वाला सबसे बड़ा प्रोड्यूसर्स भी आता है।
Now to move on करते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर, that is tourism as a trade. इसमें कुछ नहीं है, इसमें बेसिकली ये बोला गया है कि इंडिया में बहुत पोटेंशियल है टूरिज्म सेक्टर में ग्रो करने का। तो ये आपका थियोरेटिकल पोर्शन नहीं है, कुछ पोर्शन नहीं है, बस आपके बुक में था इसलिए मैंने लिख दिया, कोई इंपॉर्टेंस नहीं है इसका। अब आते हैं लास्ट टॉपिक पर, as international trade. International trade क्या होती है? बेसिकली जब देशों के बीच में ट्रेड हो तो वो इंटरनेशनल ट्रेड हो जाती है। जब हमारे इंडिया के स्टेट स्टेट के बीच में या इंडिया के अंदर ही अंदर व्यापार चले तो वो डोमेस्टिक ट्रेड है, और इंडिया के बाहर ट्रेड हो किसी और देश के साथ तो वो इंटरनेशनल ट्रेड है। जैसे कि इंडिया के अंदर जितनी भी फ्लाइट्स होती है उनको हम डोमेस्टिक फ्लाइट्स बोलते हैं, और इंडिया और अमेरिका जाने वाली फ्लाइट को हम एक इंटरनेशनल फ्लाइट्स बोलते हैं, ठीक है। तो इंटरनेशनल ट्रेड में बेसिकली दो चीज़ें होती हैं। जब आप किसी देश के साथ व्यापार करते हो तो दो ही चीज़ें होती हैं, या तो आप एक्सपोर्ट करते हो सामान को या आप सामान इंपोर्ट करते हो, या अपने देश का सामान किसी और देश में भेजते हो या किसी और देश से उनका सामान अपने देश में मंगाते हो। इसके बेसिस पर दो सिचुएशन फॉर्म होती है, एक होती है फेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड और दूसरा होता है unfavourable balance of trade. Suppose करो तुम एक व्यापारी हो और तुमने इंडिया से सामान भेजा, तुमने इंडिया से एक्सपोर्ट किया हंड्रेड के जी राइस और तुमको दूसरे देश से सामान मिला एटी के जी राइस। तो ऐसे में क्या हुआ, तुम फायदे में चले गए। क्यों? क्योंकि तुम्हारा जो एक्सपोर्ट था वो हंड्रेड के जी था और इम्पोर्ट था वो कम था, यानी एट्टी के जी था, तो तुमको ट्वेंटी के जी का फायदा हुआ। ऐसी सिचुएशन को हम क्या बोलते हैं, जब एक्सपोर्ट की वैल्यू इंपोर्ट से ज़्यादा हो, ऐसी सिचुएशन को हम फेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड बोलते हैं, क्योंकि फेवरेबल का मतलब वो ट्रेड तुम्हारे फेवर में जा रही है, वो जो व्यापार है तुम्हारे फेवर में जा रहा है। लेकिन अगर मैं इस सिचुएशन को पलट दूं, तुमने किसी देश में हंड्रेड के जी राइस भेजा और उसने तुम्हें बदले में वन फिफ्टी के जी राइस भेज दिया, तो ऐसे में क्या हुआ, तुम लॉस में चले जाओगे फिफ्टी के जीज के। और ये जो सिचुएशन होगी जब तुम्हारे एक्सपोर्ट कम होंगे और इंपोर्ट ज़्यादा होंगे, इस सिचुएशन को हम क्या बोलेंगे, अनफेवरेबल बैलेंस ऑफ ट्रेड बोलेंगे। तो दो सिचुएशन होती है, फेवरेबल अनफेवरेबल। फेवरेबल का सिंपल मतलब जब तुम्हें प्रॉफिट हो रहा हो, प्रॉफिट कब होगा, जब तुम ज़्यादा एक्सपोर्ट करोगे, इंपोर्ट कम करोगे। और दूसरा होता है अनफेवरेबल। अनफेवरेबल कब होगा, जब तुम्हारे एक्सपोर्ट कम होंगे और इंपोर्ट ज़्यादा होंगे। तो ये तो हमारा होता है इस चैप्टर का भी दी एंड और पूरी Geography का भी दी एंड। I know video थोड़ी सी लंबी हो गई होगी, लेकिन सेवन चैप्टर्स है, सबसे ज़्यादा चैप्टर्स यहीं पर है, तो वीडियो का लंबा होना बनता भी था। लेकिन इस वीडियो के बाद आपके ट्वेंटी मार्क्स कंप्लीटली इंश्योर्ड है। टेलीग्राम चैनल पर आकर आपको इसकी पीडीएफ भी मिल जाएगी, तो टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करना। सिंपली आप सर्च कर सकते हो Utkarsh Study Series class ten और आपको हमारा टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा। ओके, तो इस वीडियो को यहीं पर दी एंड करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए चैप्टर, एक नए चैप्टर नहीं, एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए स्टे फोकस्ड, थैंक यू।